व्यू सीरीज में आपका फिर से स्वागत है मैं हूँ तौसीफ और आज का वीडियो थोड़ा सा अलग है क्योंकि किसी एक टोपिक पे आज हम लोग बात नहीं करते हैं यह एक पूरा का पूरा कम्प्लीट क्रैस कोर्स टाइप का वीडियो है और यह वीडियो काफी लंबा होने वाला है और इस वीडियो में हम लोग एक प्रोजेक्ट क्रियेट करेंगे एक कम्प्लीट व्यू प्रोजेक्ट और उसके लिए हम लोग यूज करेंगे व्यू सी एलाई और व्यू सी हैं उसके इलावा इस प्रोजेक्ट में router का use करेंगे एक पेज से दूसरे पेज पर जाने के लिए या फिर आप कह सकते हैं एक component से दूसरे component पर जाने के लिए उसके बाद हम components use करेंगे component कैसे create करते हैं वो देखेंगे API call कैसे लगाते हैं बाकी की चीज़ है तो यहां मैं आपको एक छोटा सा project जो हम बनाने वाले हो उसका मैं demo दिखा देता हूँ कि finally यही यह चीज़ है जो हमें मतलब बनानी है तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहां पर यह जो लिस्टिंग देख रहे हैं यह क्या है कि पोस्ट की लिस्टिंग आ रही यहां पर और इसके लिए मैंने क्या गया है कि एक dummy JSON API का यूज किया है जिससे कि क्या हो रहा कि यह JSON format में API आ रहा है और जो मैंने API यूज किया है मतलब testing purpose है तो इसमें मैंने क्या किया कि यह है पोस्ट यह पोस्ट की आप लिस्टिंग देख रहे हैं इस पोस्ट को मैंने क्या किया है कि Axios का यूज करके API कॉल लगाया है जिससे कि यहां पर लिस्ट आ रही है ठीक है और जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह आपको ले करके जाएगा post के detail page पे जिसमें के post का detail है और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं यह post का comment है यह भी क्या हो रहा है कि API के through आ रहा है और वो भी आ रहा है कहां से JSON placeholder से आ रहा है अगर मैं आपको यहाँ पे दिखा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं scroll करने के बाद यह इस link पे आप क्लिक करें तो यहाँ पे क्या होता है कि हर एक post से related इतने के comment होते हैं particular post के comment उसको मैंने call कराया है तो यह सारी चीज़ें जो है वो हमें use करना है मतलब API का call लगाना है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद यहां से आप back कर सकते हैं back के बाद आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ कि यह जिसे home और about लिखा हूँ तो यह दो link है इस पे मैंने router यूज किया हुआ है उसके अलावा जब आप इस पे click करते है post पे के link पे तो यह आपको जो post के detail पे लेके जाता है इसके लिए भी हमने dynamic route का use किया है उसके अलावा और जो example है वो मैं आपको दिखायता हूँ यानि कि और features क्या है जैसे आप यहाँ पे create post पे click करोगे तो यह इस तरीके से form आएगा इसमें क्या होता है post का title और post का description आप add कर सकते हैं और यहाँ पे जब आप add करेंगे तो यह क्या करता है कि यह post जो है वो हमें list कर देता है यानि कि हमारे post में यानि कि post get कर रहे है post हम add कर रहे है यानि कि new post और delete कर रहे है जब आप इस listing पे click करेंगे यानि कि box पे जब डबल click करेंगे तो ये इस तरीके से क्या करता है कि डिलीट कर देता है तो इसके लिए भी हमने API का ही यूज़ किया है ठीक है और उसके अलावा आप देख सकते हैं कि तो मतलब कुल मिला कर कि यही सारी चीज़ें जो हमें बनानी है और इसके लिए हम लोग CLI का यूज़ करेंगे तो यह हमारा मतलब Vue.js की साइट इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि जो हमने प्रोजेक्ट क्रियेट करना है जैसा कि मैं आपको बताया कि CLI का यूज़ करना है तो CLI जब हम यूज़ करते हैं यानि कि कोई भी JavaScript framework जब आप यूज़ कर रहे हो है डाउनलोड करके देगा यहां से और उस फाइल पर आपको राइट किलिक करना है और उसके बाद उसमें option आता है install का उस पर आपको select करना है और next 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 बस simple है last में जाकर कि वो finish हो जाएगा आपको उसको close कर देना है ठीक है तो इस तरीके से आपको node.js आपके system पर अपडेट हो जाएगा मतब sorry install हो जाएगा ठीक है तो node.js आपको पहले install करना है मेरे system पर अलेडी है तो मैं install नहीं कर रहा हूँ मैं सीधा सीधा जो है directly view CLI install करूँगा view CLI को install करने के लिए आपको view CLI के site पर जाना पड़ेगा तो आप यहां से भी जा सकते है अगर आप ecosystem के link पर जाए तो यहां पर देख सकते है view CLI है इस पर आप click करेंगे तो यह आपको लेकर कर जाएगा view CLI पर उस वाद आपको click करना है get started पर get started पर जब आप click करेंगे तो यह आपको documentation के page पर ले जाएगा यानि के guide के page पर यहां पर बहुत अच्छे से बताया गया है कि कैसे आपको CLI जो install करना है और उसके लिए आपको क्या क्या चीज़े चाहिए के CLI का version कौन सा है तो सारी चीज़े तो आपको करना क्या है कि इस install button link पर click करना है और यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको install का command लिखा हुआ है यानि कि npm install dash g space add the rate view slash cli इसको मैं यहां से कर लेता है copy और copy करने के बाद हमें install करना है तो install करने के लिए हमें चाहिए क्या एक command line interface ठीक है तो command line interface बहुत तरीक एख होता है आप system का जो default होता है वह भी यूज कर सकते है GitHub भी आता है वो भी आप यूज़ कर सकते है, Commander आता है वो भी यूज़ कर सकते है, Integrated Terminal होता है, हमारा VS Code अगर यूज़ कर रहे हैं तो वो भी यूज़ कर रहे हैं, तो मैं आपको दोनों चीज़ बताऊंगा, तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ कि जो system का default है, वो मैं यूज यूज़ कर रहा हूँ, यानि कि Command Prompt, इसके लिए आपको Windows 10 अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें मुझे पता है, सर्च बार में आपको जाना है, वहां पर लिखना है cmd, तो आपका यह आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद यह आपका open हो जाए तो आपको इसमें simply जो हम module भी बहुल सकते हैं, तो यह क्या करता है, कि जो npm है, वहां पर इसका package बना हुआ है, उसको वहां से वह download करता है, उसका install का मतलब यह है कि यह install करेगा आपके system में, उसके अलावा यह यहां पर dash g जो लिखा हुआ है, dash g का मतलब होता है global, यानि कि आपने इसे install कर लिया, तो आप अपने system में के किसी भी folder के अंदर view project जो create कर सकते हैं, ठीक है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, कि enter कर देना है, तो यह आपका install करने का process से start कर देगा, तो इसमें थोड़ा time लगी आपको wait करना होगा, क्योंकि मेरे में already install है, तो इसलिए यह जल्दी install करेगा, आपको थोड़ा wait करना होगा, ठीक है, तो जब install हो जाएगा, तो इस तरीके सा आपको message आएगा, कि install हो चुका है, और आपका version दिखाएगा, यहाँ पर आप देख सकते है, 3.8.3 दिखा रहा है, तो आपको इसे close कर देना, मैं यहाँ पर close कर देना हूँ, यानि कि इसका का अब हम क्या कर सकते है, कि project create कर सकते हैं किसी भी folder के अंदर, तो उसके लिए आप करना क्या है, जाना है create a project link पर, और यहाँ पर आपको मिलेगा project create करने का command, जो कि क्या है, view create space, आपके project के folder का नाम, यानि कि आपके project का ना, तो इसको मैं copy कर लेता हूँ, यहाँ से, और अब जो हम CLI यूज कर रहे हैं, वो हम integrated terminal यूज कर रहे हैं, जो कि visual studio code हमें provide करता है, visual studio code जो है, वो हमारा text editor है, जिसे हम use कर रहे हैं, code करने के लिए, यहाँ का आप देख सकते ह app नाम का एक folder बना हुआ है, जिसको मैंने इस editor के अंदर select किया हूआ है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यह folder है कहा, यह मैंने अपने system के drive के अंदर, एक project, view project नाम का folder है, उसके अंदर मैंने, यह folder create किया हूए, और उसको मैंने select किया हूआ हूँ, यहाँ से, ठीक है, तो जो कि blank है तो अब हमें क्या करना है कि terminal में जाना है integrated terminal यहाँ पर जो link देख रहे हैं इस पर आपको click करना है और इस तरीके से आपका integrated terminal open हो जाएगा आपको इस पर simply right click करना यह paste हो जाएगा अब यहाँ पर देख रहा है view, create और hello world जो लिखा हुआ hello world को मैं यहाँ पर हटा देता हूँ यह इसलिए मैं हटा रहा हूँ क्योंकि अगर मैं hello world यूज करता हूँ और जब मैं create करता हूँ तो यह क्या करेगा कि इस folder के अंदर एक hello world नपका folder create करेगा और उसके अंदर सारी file जो है यह अपना generate करेगा मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ कि जो है इसी folder के अंदर हूँ यानि के view app के अंदर हूँ तो इसके लिए मैं यहाँ पर use करना हूँ dot ठीक है तो आपको create के बाद space dot देना और उसके enter करना यह क्या करेगा आपको कि इसी view app folder के अंदर create करेगा उसे पहले यह आपसे सवाल कुछ पूछेगा यानि की question आपको उसका answer देना है yes के लिए y दबाना no के लिए n दबाना है उसके बाद यहाँ पर दो option आते है preset select करने के लिए आपको कहेगा एक manually और एक में default तो मैं आपको recommend करूँगा कि आप default के साथ ही जाए क्योंकि अगर आप manually में जाएंगे तो आपको सारी चीज़े manually select करना बढ़ेगा कि क्या क्या चीज़े आपको install करनी है तो इसलिए आप default पे जाए और इसको ऊपर निचे करने के लिए आपको keyboard में जो आपका arrow है आप arrow down arrow उसको select करना है use करना यानि के ठीक है तो default मैं यहाँ पे select कर रहा हूँ और इसके बाद enter यह क्या करेगा कि आपका project जो वो create करना है start कर देगा इसमें लगना है आपको थोड़ा सा time तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ pause और जब यह complete हो जाएगा तो मैं इसको फिर से start करूँगा तो इसके लिए आपको जो है wait करना पड़ा है क्योंकि थोड़ा सा यह इसमें time लगता है यह आपके system के configuration और net कर जो speed है उस पर depend करता है ठीक है तो यह जो है हमारा install हो चुका है और install होने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे option आ रहा है command दिखा रहा है आपको npm run serve यह npm run serve आपको type करना है यह क्या करेगा कि आपका development server जो है वो आपका open कर देगा आपके default browser पे ठीक है यह इसका path है जैसे जो देख रहा आप नीचे लिखा हुआ localhost colon 8080 इस पर आप आपको open कर देगा आपका default जो browser आपके system में set है उस पर मेरा Chrome mozilla है तो यह है mozilla जिस पर इसने open कर दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो starter template जो देख रहा है यह इस तरीके से आपका display होगा ठीक है तो यह आपका जो यह ऐसी रहेगा बिल्कुल जब भी आपको changes क करेंगे तो आपको save करना या अपने आप यह इसको compile करेगा और browser पर आपको दिखाएगा ठीक है तो इसको मैं save कर देता हूं अभी फिलाल और बाकी देख लेते एक बार structures जो हमारे जो create हुआ है folder और files उसमें क्या-क्या है सबसे पहले देखते है package.json को package.json के अंदर क्या लिए वह सब scripts के अंदर आता है उसके लाबा है हमारे पास dependency और dev dependency और उसके बात नीचे में कुछ configuration है. डेबडिबेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें आपने अपने इस project को create किया है और उसके अंदर जो भी dependency वगएरे use हुई है उन सब का ये जो है version जो है वो इसमें record करके रखता है यानि कि उसको list करके रखता है तो ये सब मतलब हमें कोई काम का है नहीं बस मैं ऐसे बता रहा हूँ आपको ठीक है उसके बाद यहाँ पर node module है तो इसमें आपको कुछ करना ही नहीं है इसमें जाना ही नहीं मिलकुल उसके बाद है public public के अंदर आपको मिलेगा fav icon और index.html जो कि ये जो आप देख रहे हैं जो first time पे जब browser जब open होता है तो हमारा इस page को वो load करता है यानि कि first जो file run होती है वो हमारा यही होता है यानि कि index.html इसमें आप देख सकते हैं कि एक id है और id के अंदर लिखा हुआ app यह जो हमारा id है यह हमारा call और src folder के अंदर main.js यहां पे आप देख रहे हैं कि यह जो .mount के अंदर लिखा हुआ है hash app इससे वो link है उसके बाद उपर में आप देख रहे हैं कि यहां पे जो हमारा view. view.js है उसे import किया गया है और उसके नीचे एक app नाम का app.view है जो कि हमारा main component है उसे यहां पे link किया गया है जो कि हमारा यह है app.view ठीक है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि style है script है और template template जो है हमारा यह क्या करता है कि जितने भी HTML होते हैं वो हम template के अंदर लिखते हैं और script क के अंदर क्या करते हैं कि जो हमारा script होता है style के अंदर style होता है यहां पर आप template के अंदर देख सकते हैं कि main एक div है जिसके अंदर id लगी हुए है app और उसके अंदर जो चीजे हैं मतलब HTML वगरह लिखा हुआ है जो मैं अभी आपको detail हुआ उसके बाद script है script के अंदर देख हुआ है components object है उसके अंदर hello world लिखा हुआ जो कि इस script के अंदर देख सकते हैं आप जो हमने component call किया हुआ है उसको यहां पर define किया है उसके नीचे है यहां पर हमारा script script के अंदर क्या है कि CSS लिखा हुआ यानि कि यह हमारा global style sheet आप बोल सकते हैं इसको यानि कि जितनी भी application के अंदर हम CSS लिखेंगे वो अगर हम यहां पर define करते हैं तो यह हमारा globally जो है वो define हो जाए गया उसके बात यहां पर आप देख सकते हैं कि script के अंदर जो import किया गया है यह component यह component जो है यहां पर add किया गया है और यह आ कहां सरा components folder के अंदर अगर आप यहां पर जाएंगे components folder क अंदर hello world.view तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जित्ती भी HTML है वो सारा यहां पे आ रहा है ठीक है लोगों के जस्ट नीचे वो सारी से मतलब यहां से आ रही है जो जितने भी यूललाई पी टैग वगरा देख रहे हैं वो सारा HTML यहां पे जाए मैं इसको क्या करता हूं कि हटा दीता हूं अभी फिलाल के लिए और यहां पे हम कुछ dummy content add करते हैं सिर्फ देखाने के लिए मैं आपको यहां पे आट कर रहा हूं कि reflect हो रहा है या निवग आप मैं add कर देता हूं demo इसको save कर देता है save करने के कि जो HTML था वो हमारा हड़ी है अब उसकी जगह पर demo आ रहा है ठीक है तो अब इस component के अंदर आप देख सकते हैं यहां पर मैं आपको थोड़ा और detail में समझा देता हूँ कि यह देखिए यह जो हमारा template tag जो start हो रहा और close हो रहा उसके अंदर एक mean मतलब एक HTML है यानि कि एक div है और उसके अंदर demo लिखा हुआ है और उसके बाद यहां पर देख रहे है script के अंदर क्या है कि इस component का name है उसके नीचे props है जो कि मैं आपको detail में बताऊंगा वैसे आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो msg pass हो रहा है यह props पास हो रहा है औ और उसको यहां पर receive कर रहे है उस prop को जिसका type का है string है और वो string कहा जा रहा है जो कि उपर में message में आ रहा था वो है आपका ठीक है उसके बाद यहां पर आप देख सकते है कि style के अंदर CSS लिखा हुआ है यहां पर आपको ध्यान रखने वाली चीज है आपको बता रहा जो भी CSS होगा वो हमारा globally होगा यानि कि पूरे application के अंदर जहां जहां भी हम class use करेंगे उस पे वो CSS हमारा apply हो सकता है ठीक है बट अगर आप particular किसी component के अंदर CSS लिखना चाहते है तो उसके लिए आपको जो है script के साथ script भी define करना होगा otherwise जो है वो आपका जो CSS आप होता है कि इसको define करते हैं तो application को आगे बढ़ाना है हमें और आगे बढ़ाने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ यहां पर जो हमारा development server जो run हो रहा है इसको मैं कर देता हूँ close और close करने के लिए आपको यहां पर yes करना है मतला control c करेंगे तो यह आप से सवाल पूचेगा कि अगर yes हाँ तो y दबाना no तो n दबाना है ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है कि सबसे पहले मैं start कर रहा हूँ router से router क्यों मैं start कर रहा हूँ वह मैं आपको थोड़ दिर में बताऊंगा तो router install करने के लिए हमें क्या करना होता है use simply लिखना होता है view add और router ठीक है यह enter करना आपको लिखना है type करना उसकार enter कर देना उसकार यह आपको सवाल पूछेगा उसमें आपको yes करना है उसके बाद यह क्या करेगा कि हमारे इस project के अंदर router जो है वो add कर देगा ठीक है router क्या होता है वह भी मैं आपको बताऊंगा फिलाल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि router ज इस views नाम के folder के अंदर में दो component है हमारे पास एक home.view और एक about.view ठीक है उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक और फाइल है जिसका नाम है router.js जिसके अंदर हमारे जितने भी routes है यानि कि home और about का route है इसके उपर भी मैं आऊंगा अभी थोरी दिर में मैं overview आपको दे रहा हूं simply ठीक है तो उसके अलावा आप देख सकते हैं कि app.view app.view के अंदर आपने देखा पहले कुछ और आ रहा था अब क्या हो रहा है जब हमने इंस्टॉल किया तो कुछ और आ रहा है यानि कि router view आ रहा है और उसके बाद router link आ रहा है router link क्या है वो हमारा ज इस component पर हमें जाना होता है उस component को यह हमारा यहां पर display करता है क्योंकि यह single page application है ठीक है तो इस तरीके से मैं router add करना है और वापस से मैं आपको जो है हमारा server जो है वो start कर देता हूं मैं उसके लिए आपको npm run serve type करना होगा और यह क्या करेगा कि वापस से जो है सारी चीज लिंक दिखाई दे रहा है home और about अगर मैं इस पर click करता हूं तो यह हमें लेकर जाता है about पे और home पे यानिके home component पे और about component पे ठीक है अगर आप router के बारे में जाना चाहते है और detail में तो view.js के site पे जाए और ecosystem के अंदर यहां पे link है router का router.view.js.org इस पर आप click करें और यहां पे आपको सारी चीज़े detail में आपको मिल जाएगी तो यहां से अगर आप interested है इसके बारे में detail में जाना चाहते हैं तो आप यहां स इस और मैं आपको बता दूँ यहां पे view.cli के site पे आपको जब यहां पर जाएंगे plugins and preset पे अगर आप click करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हैं कि जितने भी plugins होते हैं उसको आप add करने के लिए आपको simply add करना होता view add router but मैं आपको बता दूँ कि जो router है वो plugin नहीं है ठी plugin क्या होता है जैसे कि इस से related जैसे कि suppose कर लो कि आप angler वगार sorry angler कह रहा हूँ bootstrap वगार यूज करते हो तो वो सब as a plugin भी आप install कर सकते हो ठीक है तो उसमें अभी फिलाल हम नहीं जाएंगे तो सबसे पहले क्या करता है कि router link के बारे मैं आपको बता रहता हूँ router link क्या है जैसे कि a tag हम add करते है किसी भी html के अंदर किसी भी link पर जाने के लिए तो उसी तरीके से हमें क्या करना होता है कि router link add करना होता है router link start router link close और to to क्या करता है कि वो हमारा link होता है उसके अंदर जो भी हमने route js के अंदर define किया है उसको हम use कर लेते हैं तो जब हम आगे जो components create क जाओंगे कि कैसे जो है यह router js में मतलब route create करते हैं तो अभी हमें क्या करना है कि हमार पास two folder views और components तो इन दोनों के अंदर हमें क्या करना है कि जैसा मैंने आपको starting में example दिखाया project का उस तरीके से हमें components create करने हैं तो उसके लिए मैं क्या करता हूं कि कोई भी folder select कर लेता components के लिए तो components folder के अंदर hello world को सबसे पहले मैं rename कर देता हूं header के नाम से और आप यहां पर आप देख सकते हैं कि जो header मैंने लिखाया है उसमे starting जो है वो h से start में कर रहा हूं यानि कि caps में है तो यह इस इसका आपको ध्यान रखना है ठीक है अब जब इसको आप rename करेंगे तो यह आपका application जो है वो तूटने लगेगा ठीक है तो कोई दिक्त नहीं हो ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है कि header आपने change कर दिया और उसका अंदर जाना आपको और name में आपको यहां पर header लिखना पड़ेगा क्योंकि आपका component का name जो हो चेंज हो चुका है और इस props को मैं हटा देता हूँ क्योंकि अभी हम इसका कोई use कर नहीं रहा है ठीक है तो यह हमारा name add हो गया और यह CSS है तो इसे ही मैं हटाऊंगा बट अभी फिलाल के लिए मैं इसको ऐसे रहन देता हूँ अब हमार header जो है वो हमने क्या किया है कि हमार header जो है component वो create हो चुका है अब हमें क्या करना है कि इसको हमें link करना होगा link करने के लिए हमें क्या करना है कि मैं क्या चाहता हूँ कि यह जो हमारा app.view है इसमें जो आपका router link वगरा जो आ रहा है यह सब को मैं चाहता हूँ कि य यहां पर as a custom stml tag self closing ठीक है यह start और close नहीं होता simply जो है वो आपका start होता है बस और self ही close हो जाता है तो इस तरीके से आपको यहां पर add कर देना है और उसके बाद इसको आपको import करना पड़ेगा तो उसके लिए आपको script लिखना है और script यहां पर आप देख सकते हैं कि जो जब मैंने script लिखा तो मैंने sort command यूज़ किया जिससे कि उसने क्या किया कि script यह जनेरेट कर दिया यह क्यों हो रहा है क्योंकि इसके लिए मैंने extension यूज़ किया हुआ है जिसका नान है viewter पता नहीं viewter है या फिर जो भी है आप इसको pronounce करें जिससे साब से तो यह है बस आप यह देख लें तो यह क्या करता है कि आपका syntax जो हाइलाइट करता है यानि कि यह जो color देख रहा है तो यह color दिखाता है आपको और component वगरा create करने के लिए short command देता है जिससे कि आप use कर सकते है तो आगे वीडियो में application create करने के लिए मैं आपको बार बार जो है मैं यह आपको दिखूंगा use करता हुआ तो इसलिए मैं आपको पहले मैंने आपको clear कर दिया कि जो भी मैं command use करूंगा उसका मतलब है कि short जो ठीक है तो अब हमें करना क्या है कि जो हमने ऊपर में जो header add किया है as a custom custom html attribute sorry custom html tag तो उसे हमें यहाँ पर import करना पड़ेगा यानि कि उस component को यानि कि header.view को तो उसके लिए हमें क्या करना है कि यहाँ पर type करना है import import के बाद लिखना है आपको उसका name यानि कि जो component का name है वो जो हमने define के है कहा header.view के अंदर उसके बाद आपको from लिखना और from के बाद double code के अंदर में आपको उसका path दे देना है यानि कि जो भी आपका जहां से file आप call कर रहे है यानि कि component जहां से आप call कर रहे है तो यहाँ पर आप देख सकता है कि मैंने dot की जगह पर add the rate लगा है यह add the rate क्या कर रहा है कि directly src का प labeling short करने के लिए add the rate लगा देंगे तो भी आपका वो call हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर मैं गलती कर रहा था क्योंकि मैं export के अंदर डाला था आपको export के अंदर नहीं डालना है आपको script tag जो start हो रहा है आपका just उसके नीचे यानि कि उसके अंदर डालना है यानि कि export के बा add करना पड़ेगे जितने भी आपने components call किया है उन सब को ठीक है तो अभी फिलाल हम क्या कर रहे है कि एक component call कर रहे है तो इसलिए हम एक components को जो है एक component को add करेंगे इस components object के अंदर ठीक है तो अभी application हमारा तूट रहा है तो इसका को attention लेना नहीं है क्योंकि यह अभी तूट कर रहा है hello world को search कर रहा है और यह component जो हमने यहाँ पर call hello world जो हमारा call हो रहा है तो यह इसको ढूण रहा है जिसके हमारा application जो वो ब्रोक हो रहा है तो यहां से भी हमें हटा देना है तो इससे भी में हटा देता हूँ components को simply save कर देता हूँ और अब आप देख सकते हैं कि हमार application वो proper चल रहा है ठीक है तो अब हमें क्या करना है कि यह हमारा header आगे अब header component के अंदर जैसा मैंने आपको बताया कि जो हमारा link है ठीक है वो यहाँ पर add करना है यानिके इन सबको मैं क्या करता हूं कि यहां से cut कर लेता हूं यह पूरी id देख रहे है नेवD आठे और इस पूरे को पूरे को यहां से cut कर लेता हूं और अउलडे हमने header add करना कि यहां पर एड कर देना है इसे तो इससे add करने के लिए simply आपको बस paste करना है but मैं क्या चाह रहा हूं कि मुझे क्या करना है कि completely view के ऊपर focus करना है यानि कि view js के ऊपर तो css वगरा मैं बहुत कम लिखूंगा तो इसके लिए मैं क्या चाहता हूं कि bootstrap use करना मैं चाह रहा हूं इसके अंदर तो फिलाल जो है वो as a plugin भी आप यूज़ कर सकते हैं और उसको simply cdn use कर सकते हैं तो अभी फिलाल मैं क्या कर रहा हूं कि यहां पर मैं इससे paste कर दे रहा हूं और save कर देता हूं save करने के बाद अब यहां पर देख सकते हैं कि जो हमारा link है वो हमारा आ रहा और work भी कर रहा है तो bootstrap को use करने के लिए आपको simply जो है आपको bootstrap के site पर जाना पड़ेगा और यहां पर आपको documentation पर क्लिक करना है documentation पर यहां पर देख रहा है css css को आपको copy कर लेना क्योंकि बस हमें styling के लिए हम use कर रहे है उसका आपको public के अंदर जो index.stml है उसके अंदर आपको जाकर कि इसे paste कर देना है और save कर देना है इसमें मुझे navigation एड़ करना है तो navigation के लिए जाना आपको इस components पर और यह components जो है यह bootstrap का component इसे view से कोई लेना देना नहीं यह सिर्फ हम stml के लिए use कर रहे है तो आपको यहां पर दिखाना है क्योंकि component component में आप confuse ना हो जाओ ठीक है तो इस थरीके से आपको components में जाना है nav में जाना है और इसके वाले को मैं कर लेता हूँ यहां से copy copy करने के बाद क्या करना है कि हमें यहां पर template जो हमारा tag है इसके अंदर मैं यहां पर paste कर देता हूँ और paste करने के बाद हमें थोड़ा से यहां पर clean करना पड़ेगा यानि कि जो चीज हमें नहीं चाहिए यानि कि almost चीज हमें नहीं चाहिए तो वह हम हटा देते हैं बस simply हमें कर रहा है क्योंकि जावा स्क्रिप्ट वगर हम यूज नहीं कर रहे हैं वूट एस्ट अप का ठीक है तो यह हमारा एड हो गया अब यह जो हमारा लिंक आ रहा है आप देख रहे हैं इस आईडी को मैं यहां से कट कर लिता हूं और कट करने के भाइ सीधा नेव टैक के अंदर आड कर रोग कर देता हूं और यह जो मारा दो राउटर लिंक है इन डोनों को मैं यहां से काट कर के और यहां पर गला बुचल करकर की उयोुच अटक आ रहा है लाई के अंदर इसकी जगह पे हम प्लेस कर देते हैं और एटक के अंदर जो यह class देख रहा है आप नेव लिंक वाला इसे मैं यहां से कट कर लेता हूँ और इसके अंदर यूज कर लेता हूँ अटक já सेम दोनों में और बागी का जो आटक है वो हमें दोन है कि ह्छो हता है कि हमारी है बोर रॉटर निक के थूरू तो इसलिए हमें जरुद है नि ए टैक की बट ए टैक के अंदर जो class था वो हमने और लेड़ी router link के अंदर use कर लिया है ठीक है तो इस तरीके से हमें set कर लेना एक चीजों को और यहां पे जो हमारा nav tag के अंदर जो class वगरा आ रहा है इसको भी हमें थोड़ा change करना है बट इसे मैं save कर लेता हूँ फिलाल और यह जो हमारा देख रहे है आप तो ठीक है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो हमारा link है और nav tag जो हमारा इस तरीके से दिखाई दे रहा है इसको थोड़ सामें फॉर्मेटिंग करना होगा तो फॉर्मेटिंग करने के लिए सबसे पहले तो हम इसको container में add कर देते हैं ताकि यह बिल्कुल बीच में आया है और इससे right करने के लिए यहां पर यह boot setup का class है ml auto कर दिया मैंने यानिकि margin left auto तो यह अपने आप यह जो link है लोगो right से start हो रहा है अब इसे center करना है मतलब दोनों side space होना चाहिए तो इसके लिए container यूज कर रहे है फिल्याल मैं यह हटा देता हूँ जो space वगारे top से आ रहा है navigation में तो वह हमारा हट जाए हो ठीक है उसके बाद इसकी भी ज़ुरत है नहीं तो इसे भी हम clean कर देते अब देख सकते हैं यह थोड़ा सा सही दिख रहा है अब container भी मैं add करी देता हूँ तो container के लिए आपको क्या करना है कि nav tag के अंदर जितना भी code है हमारा stml सबको cut कर लेना है और एक container div add करना है यहाँ पे और उसके अंदर इसे paste कर देना है ठीक है save कर देते हैं अब देख सकते हैं यह बीच में आ रहा है बट इसका जो max width है वो भी हमें थोड़ा चोटा करना है वो भी हम करेंगे और जो background में color देख रहा है light वगरा वो भी हम use करेंगे तो यहाँ पे मैं css कुछ paste करते रहा हूँ ताके मुझे लिखना ना पड़े बार बार css कुछ css मैंने header tag के अंदर add क्योंकि वो सिर्फ इस component के लिए है navigation के लिए है और कुछ css जो है वो मैं app के अंदर add करूंगा app component के अंदर उससे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि यह जो nav हटा देता हूँ मैं इसे और यहाँ पर light की जगे पर dark कर देता हूँ और यह हमारा nav tag already मैंने यहाँ पर पकड़ा हुआ है इसका class ठीक है यह सारी चीज़े header जो है वो हमारा dark हो गया यहाँ पर mb-3 दे रहा हूँ यानि कि margin bottom 3 यह boot step का class है अब इस container को मैं यहाँ से कर लेता हूँ copy और जो app के अंदर जो हमारा यह router view आ रहा है इस router view को भी मैं add कर देता हूँ इस container के अंदर कि ताकर router view जो है वो भी हमारा container के अंदर आए ठीक है तो अब यह align हो गया properly और अब हमें क्या करने क्या है कि इसका मैं with भी चाहता हूँ कि थोड़ा छोड़ा कर दूँ क्यों जैसा मैंने आपको example site दिखाई है यानि कि example application almost च CSS paste करने app.view के अंदर तो यहां पर भी मैं paste कर देता हूँ यह हमारा global है और यहां पर देख सकते हैं अब container के अंदर max width मैंने 900 किया हुआ है और यह cart है, cart body है और cart body का 8 आए यह सब जब हम use करेंगे तो उसमें हमारा काम आएगा ठीक है तो यह हमारा background जो हमारा change हो चुका है color और उसके अंदर जो है वो चीज़े cart जो है वो हम use करेंगे जब तो हमारा cart class जो हमारा use हो जाएगा ठीक है तो इसलिए मैंने CSS already पहले ही डाल दिया यहां पर जो हमारा यह neighbor जो आ रहा है अब क्या हमें क्या करना है कि neighbor पर भी मैं चाहता हूँ कि link आए तो इसके लिए outer link य जैसे कि हमने यहां पर use क्या है तो simply क्या करना है कि यहां से मैं brand वाले जो class है वो मैं copy कर लेता हूँ यानि कि cut कर लेता हूँ और replace कर देता हूँ इसको और attack हमारा हट जाएगा यहां पर और यह देख सकते है कि अब हमारा neighbor जो है वो आ रहा उसको पर link आ रहा है बट अब जो link आ रहा हूँ वो router के through link है वो हमारा simple HTML वाला link नहीं है तो अब हमें क्या करना है कि जो name bar के अंदर जो brand name जो आ रहा है उसको हमें dynamic करना है तो उसके लिए हमें simply क्या करना है कि जो आपका यहां पर export के अंदर जो export जो देख रहे है export default इसके अंदर आपको लिखना है data औ को return करना है return यानि के लिगना और return के अंदर एक variable create करना है जो कि मैं यहां पे name रख रहा हूं उसका site title और इस variable के अंदर में string define कर रहा हूं जो कि हमारा application का name हुआ यानि कि view basics basics app ठीक अब इसे copy कर लेना है variable को और यहां पे आपको क्या करना है कि double curly bracket इसे हम कहते है string interpolation ठीक है तो इसे आपको use करना और यहां पे ऐसे paste कर देना और save कर देना ठीक है वो क्या होगा simply जो है आपका जो data यहां पी जो दिख रहा है वो आपका आजाएगा तो refresh करते हैं यहां पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो view basic आप जो title था यहां वो हमारा अबा रहा है और इस पे link करने पर यह homepage पर भी जा रहा है तो हमारा router जो है वो perfectly चल रहा है data का काम जो हो खतम हो चुब है इन सब को मैं close कर देता हूं और अब हमें करना गया है कि पर यह जितने भी हमारी हमारी जो मैंने example apps न दिखाया था उसके अंदर जितने भी हमें components दिखाया था था मैंने आपको उन सारे components को अब हमें create करना है तो इसके लिए आप दोनों folder में कोई भी आप select कर सकता है यह तो components folder केदर select कर सकते हैं या फिर आप views के अंदर create कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं कोई hard rule नहीं कि आपको इसी में create करना है वो आपके उपर depend करता है कि आप किसमें comfortable है ठीक है मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं कि जो हमारा home.view और about.view जो है वो views के अंदर आ रहा है तो इसलिए मैं सोचरों कि सारे component जो है जो page type के component है उसको मैं views के अंदर ही create करूँ ठीक है तो हमें जो components create करना है वो है सबसे पहला component आपको क्या करना है उसके लिए आपको view folder select करना और view folder के अंदर जो हमारा आएगा post list.view इसके अंदर हमी क्या करना है कि जितने भी post होंगे हमारे उन सब को मैं यहां पर list करना है यहां पर मैंने आप देख सकते है कि short command यूज के मैंने scarf hold लिका हुआ उसका एंटर किया तो उसने क्या क्या कि कि पूरा का पूरा उसने template script और style उसे add करके दे दिया तो यह भी जो है वो जो view folder plugin जो भी उसका नाम है उसके through आ रहा है तो यह मैं इसने use कर रहा हूं कि ताकर time बच सके code का और जल्दी-जल्दी में ज्यादा से ज्यादा code जो है मैं वो कर सको हूँ आप चाहते हैं तो आप भी use कर सकते हैं उसको ठीक है तो इस तरहीं केसा आपको component create करना और उसके बाद export के अंदर जा करके इस component का आपको name इसरा जो component है वो हमारा post detail.view इस पर क्या है कि जब हम post पर click करेंगे तो जो detail page खुलेगा वो हमारा सेम उसी तरीके सापको scarf hold लिखना आपको और enter करना आपको generate हो जाएगा और यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक div के अंदर सब कुछ हमें wrap करना है तो इसलिए मैं यहां पर क्या कर रहा हूँ सब के अंदर एक custom class add कर रहा हूँ और एक div लगा रहा हूँ ठीक है और उसके अंदर dummy content यूज कर रहा होना चाहिए जो यानि कि आपके file का ना में होई आपका name में भी होना चाहिए उसके बाद post add करने के लिए जो हमारा component होगा वह हमारा होगा addpost.view scarf hold simply enter उसके बाद में हमें यहां पर add करना है एक class जिसका नाम होगा add-post और उसके बाद आपको क्या करना है कि simply default के नदर जाना है name और name के बाद आपको define कर देना है add-post यानि कि यह आपका name होगा उसके बाद post comment comments.view scarf hold same और उसके बाद class उसके बाद फिर आपको export के अंदर export default के अंदर आपको name add करना है यह हमारा होगा post comment sorry post comments.view component तो जितने भी हमारे components थे वो सब मेंने create कर लिया अब हमें क्या करना है इन सारे components को link करना है मतलब जहां जहां हमें जरुआ थे तो सबसे पहले home.view component पे जाएंगे और उसके अंदर जो हमें component add करना है वो हमें add करना है सबसे पहले post list add करना है क्योंकि हमें post की listing उस component पे दिखानी है और वो component जो है उसे हम link कर रहे है home.view से यानिकि almost जो component है वो हमारा home.view पे ही आएगा तो उसको आपको करना क्या है simply custom html tag as a custom html tag आपको add करना यहां पे सबसे पहले मैं यहां पे add post add कर रहा हूं उसके बाद post list add करेंगे इसी तरीके से आपको custom html tag add करना आपको add post के लिए और post list के लिए और उसके बाद क्या करना है इन दोनों को import करना है import करने के लिए ठीक script tag के just अंदर में आपको इस तरीके से आपको add करना है यानि कि import करना है जो भी आपने name add कि है वो और from आपका जो है path हो जाएगा यानि कि folder का जो कि मैंने आप add the rate और views slash जो नाम है फाइल का ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है कि export के अंदर name के just नीचे components create करना object और उसके अंदर हमें इस तरीके से add कर देना है दोनों को यानि कि add post को और post list को और उसके बाद save और यहां पर आप देख सकते हैं black color में दिख रहा है इसलिए उतना visible नहीं है यहां पर दोनों हमारा add post और post list जो है वो component की list हो रहे है जिसके अंदर हमारा भी simply content लिखा हूँ add post और post list उसके अंदर हम बाकी की चीज़े जो है जब add करेंगे तो आपने आपको वह दिख जाएगा उसके बाद जाना आपको post list.view के अंदर और यहां पर क्या करना है कि पहले HTML add करना है तो यहां पर मैं card और card body नाम का दो div बना रहा हूँ जो के card body मतलब card div के अंदर आएगा हमारा card body और उसके अंदर अभी फिलाल जो है वो dummy content में add कर दे रहा हूँ ठीक है तो इस तरीके से ही है हमारा जो है box आ गया यानि कि card आ गया अब इस card के अंदर हमारे post की जो है वो listing आएगी इसके लिए हमें API call लगाना है उस सेम उसी तरीके से अभी हम क्या करते है जैसे इसके अंदर भी मैं add करते रहा हूँ यानि कि add post के अंदर भी card add करते रहा हूँ और card body add करते रहा हूँ और यह जो short use कर रहा हूँ short command यह जो है three यह bootstrap का class है अब इन दोनों के बीच में gap आ गया तो add post post list जो हमारे आ रहा है उसके अंदर हमें API call लगानी है जो के json placeholder पर चलते हैं फिर और यहां पर देख सकते हैं यह जो post लिखा हूँ पोस्ट इस पर हमें click करना है और इससे क्या होगा कि जितने भी हमारे post है यहां क्या करें कि json format में हमें data provide कराता है और उस data को जो है हम क्या करते हैं कि API call लगाते हैं और API call के लिए हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग methods है अब plain javascript का जो है वो fetch API भी यूज़ कर सकते हैं या फिर axios यूज़ कर सकते हैं तो post list के अंदर हम API call नहीं लगाएंगे हम क्या क करेंगे कि post list हम data दिखाएंगे बट API call जो हमारा home पे होगा ठीक है और इसको ऐसे parameter जो है वो data हम call करेंगे यहां से इसके थुरू ठीक है तो सबसे पहले क्या करते है कि axios का हम यूज़ करना है तो axios को install करना पड़ेगा उसके लिए पहले आपको stop करना है आपको server को जो आ अब इसके लिए उसके बाद आपको axios से install करना है npm install इसके लिए pushes करना हूँ आपको use करना है क्याकर वे स्विंपार जैब उसके पहले हमारा जो home.component है इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, API call लगा रहे हैं, ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना है कि सबसे पहले, Axios को इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो इंपोर्ट करने के लिए, आपको यहां पर लिखना, इंपोर्ट, इंपोर्ट करना, Axios, फ्रॉम, और इस तरीके से आपको, डबल कोड के अंदर में, Axios लिखना है, ठीक है, इससे क्या होगा, कि आपका Axios जो है, वो इंपोर्ट हो जाएगा, अब आपको क्या करना है कि, जो Axios है, उसको आपको यूज करना है, यानि API call लगाने है, API call लगाने के लिए, हमें यहां पर क्या करना है, कि हमें यूज कर लगाना है, कॉमा के बाद आपको लगने, created, और created के बाद आपको इस तरीके से bracket लगाना है, bracket के अंदर जो है, आपका API call लगेगा, तो यहां पर क्या करना है, हमें data get करना है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, Axios.get, get क्या करता है, कि यह data को server से get करने के लिए होता है, यानि कि जब data हम post करते है, server के उपर, तो वहां पर हम use करते है, post, update करने के लिए, update और delete करने के लिए, ठीक है, तो यहां पर हमें क्योंकि data get करना है, तो इसलिए हम .get use कर रहा है, .get के बाद यह क्या करता है, कि हमें यह promise provide करता है, जिसके लिए हमें क्या करना होता है, promise के साथ वो data अब हमारा ब्लन आ अदर यहां पर एक पोस्ट कि क लिक करता हूं और को देख सकते है यह जो यह यहां आपको simply क्या करना है बस यहां से copy कर लेना है और इस url को copy करने के बाद इस get के अंदर आपको add कर देना है उससे पहले आपको use करना है backtix backtix क्या होता है एक sign है जो कि आपके keyword में जो जहां पर one लिखा होता है one के just left में आपको दिखे रहे है ठीक है तो वो आपको use करना है और उसके अंदर url add कर देना है यह मैं क्यों use कर रहा हूँ यह आपको आगे अपने पता चल जाएगा और फिर मैं describe भी कर दूँगा ठीक है तो backtix के function में use कर रहा हूँ response को मैंने short में लिखा हुआ रेज ठीक है तो आपको इस थरीके से response लिखना है और उसके बाद जो है यह आपका response आएगा as a data तो अब क्या करना है आपको कि जो data आएगा उसको आपको store भी करना पड़ेगा तो उसके लिए आपको क्या करना है कि यहां प करना क्या है कि यहां पर जो है जो हमारा response आएगा उसे हमें store करना है तो store करने के लिए क्या करना है कि सबसे पहले तो हम यहां पर data के अंदर return करेंगे और return के अंदर में एक हमें करना क्या है कि post नाम का यानि कि posts नाम का जो है एक array create करना है और इस array के अंदर हम क्या करेंग कि जो हमारा response आएगा उसको हम इसके अंदर store करेंगे ठीक है तो store करने के बाद हमने यहाँ पर पोस्ट आरे जो हमने create कर लिया अब हमें क्या करना है कि वापस से response के लिए जाना है तो response के साथ-साथ क्या होगा कि हो सकता है कि error भी आए तो जब error आएगा तो उसके लिए हम क् catch करना है तो catch करके फिर हम इस error को भी store करेंगे तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक और array create कर लेता हूँ errors नाम से अब हमें करना क्या है कि वापस से जाना है raise के अंदर और this.posts is equal to यानि कि जो post हमने उपर पोस्ट जो हमने उपर define किया है object मतलब sorry array जो हमने define किया है उसको हम य data के अंदर जो post हमारा उसके बाद is equal to res.data यानि कि जो data हमारा आएगा response के साथ वो data को हमें store करें क्या this.post में यानि कि जो post हमारा data के अंदर जो हमारा array है उसके अंदर ठीक है उसके बाद हमें catch में जाना है catch के अंदर जो हमारा अगर error आता है तो error को हमें catch करना है उसके ल array function use कर रहा हूँ, उसके बाद this.errors.push यानि कि this.ka मतलब होगा, this.ka मतलब होगा data data के अंदर जो array नाम का, errors नाम का जो array है उसके अंदर हम push कर रहे हैं, क्या, यानि कि जो error आएगा उसे ठीक है, तो इसे save कर देना है, अब हमारा जो data है, वो हमारा store हो रहा है, post के अंदर, अब इसे क्या करना है, जो data आएगा, उसको हमें display करना, display करने के लिए हमें क्या करना है, कि जो data मारा display होगा, वो post list के अंदर display कराना है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, कि home component से, हमें transfer करना data को post list component के अंदर, तो उसके लिए हम यहां पर यूज़ करेंगे क्या प्रॉप्स तो प्रॉप्स के लिए हमें करना क्या है कि वी बाइंड यूज़ करना है और वी बाइंड के अंदर यहां पर आपको लिखना पोस्ट और पोस्ट जो है आपका उससे पहले आपको इसे बाइंड भी करना है as a post यानि कि as a props और props जो है वो हमारा क्या हो गया posts हो गया और post के अंदर हम क्या भेज रहे हैं post जो क्या हमारा यहाँ पर जो data आ रहा है ठीक है rewind को आप हटा भी सकते हैं इस तरीके से आप चाहे तो clean दिखने के लिए बट अभी फिलाल मैं रहन देता हूँ तो इस तरीके से आपको data see perhaps यह क्या हो रहा है कि आज प्रफ्स हम पास कर रहा है यहां प्रॉप्स किस component में कर रहे है फास इसको कर रहा है post list component में ठीक है तो अब हमें यहाँ पे post list component के अंदर इसे get करना पड़े यानि receive करना पड़े तो receive करने के लिए je यहांप लिखना पड़ेगा props और props में जो data आ रहा है वो क्या है हमारा array है तो इसके लिए हम यहाँ पर array define करना परेगा array के अंदर double quote के अंदर जो हम data वहां से pass कर रहे हैं उस data को हमें यहां पर add करना पड़ेगा यानि कि post को add करना पड़ेगा ठीक है तो as a prop हम यहां से pass कर रहे हैं और यहां पर इसे receive कर रहे हैं अब receive तो हमने कर लिया अब हमें क्या करना है कि इस जो data हम receive कर रहे हैं उस data को हमें क्या करना है कि यहाँ पर डिस्प्ले करना है तो डिस्प्ले करने के लिए हमें क्या करना है कि क्योंकि multiple data है तो हमें यहाँ पर loop use करना पड़ेगा लूप use करने के लिए V मतलब view के अंदर हम क्या करते हैं V if का use करते हैं sorry V for का use करते हैं तो हम यहाँ पर use करेंगे V dash for कि जो आप प्रॉप में पास करने रहे हो और दूसरा जो प्रॉप पोस्ट जो देख रहा है यह आप कुछ भी हो सकता है एक्स वाई जिट कुछ भी आप आप कर सकते हैं ठीक है तो अब हमारा पोस्ट जो है वो यहाँ पे लूप में आ चुका है अब हमें क्या करना है कि इस पोस्ट को डिस्प्ले करना है तो उससे पहले यहाँ पे देख रहे हैं कि यह एरर आ रहा है ठीक है तो एरर को हम अभी फिक्स करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पोस हमारा unique value वो है हमारा यहां पर post का id क्योंकि अलग है हर post में unique है तो इस तरीके से key add करते हैं की के अंदर हम add करते है post.id ठीक है post.id मतलब जो आपने यहां पर define किया गया है post of post लिखा हमने इसलिए हम आप पर post.id लिखा है अगर हम x of post लिखते है तो हमें x.id लिखना होता है ठीक है यह होगा हमारा अब हम इस post को same जैसे post.id हमने key में pass किया उसी तरीके से हम double curly bracket के अंदर string interpolation बोलते हैं इसको हम यह data यूज करेंगे जैसे कि title और body यानि कि जो data हमारा post के अंदर API के थुरू जो आ रहा है यानि कि post.title हो गया s3 के अंदर मैंने इसे add कर दिया अब हम क्या करते है कि जो हमारा body यह post का यानि कि post.body उसको भी string interpolation के थुरू यानि कि double curly bracket के थुरू हम यहाँ पर add कर देके ठीक है अब यह हमारा आगे आगे आप इसे हम सेव कर देते हैं एक बार ब्राजर पर चेक कर लेते हैं ठीक है यह position placeholder से get कर रहे तो क्युंकि बहुत सारा data है तो इसलिए amount list यहाँ पर आ रहा है बट हमें क्या करना है यह में से थोड़ा कम करना है तो इसको हम क्या कर सकते हैं कि इसay list कर सकते हैं, उस्से blacksест कर सकते हैं मतलब limit कर सकते हैं उससे पहले margin दे नहीं था हूँ हूग से कि जितना सारा डेटा आ रहा है तो जिसन प्रेस वोलर क्या करता है हमें option प्रोवाइड कराता है कि आप जो है limit add कर सकते हैं जितना आपको data दिखाना है तो अब इतना सारा पोस्ट ना दिखा करें हम उसमें limit add कर देंगे यहां पर हम add करेंगे limit तो आपको करना क्या है post के बाद यानिकी URL में question mark add करना है question mark के बाद आपको कि टोटल जो है हमें यहां पे सिर्फ five ही data दिखाएगा ठीक है बागी का data वो वहां से get नहीं करेगा ठीक है तो आप इसमें limit जो है आप अपनी मर्जी से जितना चाहिए उतना रख सकते हैं total data जो आ रहा है अगर आपको वह रखना है तो आप यहां से limit जो हटा दें जैसे हम example जैसे मालनों कि यह तो हमारा data आ रहा है तो हमने data दिखा दिया ठीक है अब suppose करो कि data नहीं आएगा अगर error आ रहा है तो error को कैसे दिखाएगे तो error को दिखाने के लिए यहां पे हम क्या कर रहे है कि एक div यहां पे add कर रहे है same जैसे card हमने add किया उपर में ठीक है और मैं सी show हो जब हमारे पास error हो यानि कि b dash if का use कर रहे है यहां पर error and error length यानि कि error हो और कम सकम एक error हो तब जो है वो display हो हमारा यह div और उसके अंदर क्या कर रहे है अगर multiple हो तो जैसे हमने यहां पर loop लगा है उसी तरीके से वो loop में data आ जाएगा और हमने key के अंदर जो index यूज़ क क्योंकि error का कोई unique ID तो होता नहीं है तो इसलिए हमने index पास किया यहां पर इसको हमने क्या कि error को हमने add किया bracket के अंदर comma लगा करके उसके पास index को हमने key में use कर लिया ठीक है तो इस तरीके सा आपके पास अगर unique data नहीं है तो आप index भी use कर सकते है जब आप loop लगा तो ठीक ह नहीं है आप simply जो है वह जैसे post की listing करा रहता है वह आप display कर सकते है ठीक है तो इस तरीके से आपका post का data जो है वह आपका आ जाएगा तो अब हमें क्या करना है कि जो यह हमारा post की listing आ रही इस पे जब हम click करें यानि कि इसके title पे तो यह इसके detail page पर ले करके जाए तो उसक about जो route आ रहा है इसको मैं थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर जो comment रहा है आ रहा है इसको मैं remove करकर करके और यहाँ पर इसका component call करता हूँ जैसे कि हमने यहाँ पर में call किया path name और component home के लिए ठीक है तो सेम उसी तरीके से यहाँ पर about का component मैंने add कर दिया ठीक है तो router के लिए तीन चीज़े होती है basically जो है तीन चीज़े होती है जैसे कि हमारा एक तो होता है path जिस यानि कि URL में क्या होगा उसके बाद name होता है हमारा और दूसरा होता है हमारा component component में मतलब कि इस पर click करने के बाद इस path पर किस component पर जाना चाहिए तो वो होता है त पर हम क्या करें कि detail के लिए open करें मतलब detail के लिए create कर रहे है router तो हमने path में यहा पर define किया जो हमारा path रखना है वो और उसका name हमने post detail add किया जो कि यहां पर देख सकते है आपका define क्या हुआ हो और उसके बाद इस component को हमने call किया हुआ है ठीक है तो यह हमने यहाँ पर name define कर है ठीक है तो यह name होगा हमारा component का name जो है वो component में आएगा और name में जो है यह आपका router का name आएगा ठीक है clear और उसके बाद column के बाद id है वो id जो है वो हमारा ऐसे param हम pass करेंगे यानि कि यहाँ पर देख सकते हैं अब जो यहाँ पर call करना होगा router के अंदर में जैसे हमने home और about को import कर यहाँ पर उसी तरीके से ठीक है तो यह हमने import कर दिया अब क्या है कि हमारा router जो है वो हमने create कर लिया है detail page के लिए भी से save करके close कर देते हैं अब हमें क्या करना है कि post list के अंदर यहाँ पर post list के अंदर जहाँ पर हमारा title आ रहा है इस title के उपर मैं link लगा में चाहता हूँ यहाँ कि post dot title को तो इसको क्या करना होगा हमें प्ले ऐसे plain rpm by a tag लगाते हैं और उसको पर hriff लगाते हैं प्र लिंक पस्क नहीं जहाँ पहाँ हमें sent करना होता है उसी तरीके से view के अंदर हमएं किया करना होता राउटर लिंक इस्टार्ट करना है और हमें यहाँ पे close करते हैं जैसे और यह Close होता, उसी तरीके से router-link start होगा और router-link जो है वो हमारा close हो जाएका और उसके बाद उसके अंदर जो हमारा data है वह हमारा dynamic आ रहा है यानी कि post.title यानी कि हमारा title आ रहा है उसके बाद हमें क्या करना है? router-link जो हमने start किया है उसके अंदर हमें add करना पड़ेगा 2 और इस 2 के अंदर हमारा जो है जैसे href होता है उसी तरीके से यहां पर 2 है 2 के अंदर हमारे URL पास होगा but URL से यहां पर 2 से पहले हम जो है colon लगा रहे semicolon लगा रहे semicolon इसलिए लगा रहे क्योंकि यह जो हमारा URL यहां पर पास होगा वह हमें as a props पास कर रहे है ठीक है तो इस तरीके से आपको पास करना है आपको to के अंदर और जो post detail है उसका path आजाएगा जो हमने define के router के अंदर और यह जो है यह हमारा dynamic आएगा यानि के id जो है वह हमारा dynamic आएगा post.id क्योंकि यहां पर dollar use कर रहे है dollar sign यानि के variable use कर रहे है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा जैसे हमने post URL के अंदर पास किया था उससी तरीके से यहां पर हमें backticks पास करना पड़ेगा यानि के one जो आपकी keyboard के keyboard में जो one keyword की है उसके just left वाला key है ठीक है उसको आपको pass करना है और उसके अंदर इसको आपको pass कर देना है और देख सकते हैं जैसे मैंने a tag लगाया है तो यहां पर इसका color change हो क्योंकि हमने css में जो है इसको already पहले add किया था इसका css अब इस पर जब आप click करेंगे तो आप देख सकते है यहां पर post dash detail और slash one जा रहा है ठीक है यानि कि हर post पर जिस post पर click करेंगे उसके id जा रही है यानि कि url में हम id को pass कर रहा है किसके थुरू वहां पर जो हमने link के अंदर जो हमने add कि अब जो id जो हमारी आ रही है उस id को सबसे पहले हमें get करना है और get करके store करना हो और उस id क through जो है हमारा data जो है वह हम post details dot view के अंदर दिखाएंगे और उसके लिए हम क्या करना है पहले हम card add कर रहे है कि ताके यहां पर आपको proper तरीके से दिख सके कि क्या आने वाला यह आप है ठीक है अभी हमारा card आ गया post detail इसके अंदर dummy content है और जब हम इस पर click कर रहे है तो आप देख सकते one पर click किया तो यहां पर one आ रहे है तो अब यह one जो है हमारा उपर जो हम URL पास कर रहे है यह हमें पास करना पड़ेगा API के URL में ठीक है तो उसके लिए हमें क्या करना है कि यानि कि फिर से हमें API call add करना पड़ेगा और इस बार हम home.view के अंदर नहीं API call लगा नह है क्योंकि हमें क्या करना है कि इसके अंदर लगाना है यानि कि post detail के अंदर लगाना है और हम इसमें data जो है वो props के थुरू पास नहीं कर रहे है वो simply directly हम यहां पर data gate कर रहे है क्योंकि यहां पर component के अंदर component नहीं है और directly जो है वो हमारा एक ही component है यानि कि post detail जो है directly वही है ठीक है तो सेम जैसे हमने वहाँ पर axios import कराया था उसको आपको axios import करना है और उसके बाद सेम जैसे home पर हमने data वगरा पास किया था उसी तरीके से हमने यहाँ पर भी सारी चीज़े करनी पड़ेगे तो सबसे पहले मैं default के अंदर data बास कर रहा हूँ बतलब data add कर रहा हूँ जैसे हमने वहाँ पर add किया था और उसके अंदर हम return करेंगे जो भी data हमारा आएगा ठीक है अब इस return के अंदर हमें क्या करना है कि वहाँ पर हमारा posts आ रहा था क्योंकि multiple posts था और यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो array होगा वो हमारा single post का होगा यानि कि simply post का array है ठीक है अब इस array के अंदर हमें जो data हमारा आएगा response के through यानि API के through उसको हमें इसमें store करना राइड गया था सेम उसी तरीके से तो मैं क्या करता हूँ कि simply यहाँ से पूरा का पूरा copy कर लेता हूँ कि पूरा created created क्या है आपको याद एगना है यह life cycle method है इसे बोलते है life cycle method ठीक है तो data के जस्ट बात जो है हमें कॉमा के बाद paste कर देना है जैसे हमने वहाँ से copy किया था created life cycle method उसी तरीके से और क्यूंकि data हमें यहाँ पर get करना है तो यहाँ पर भी जो है हमारा get ही जाएगा axios के साथ में बस हमें क्या करना है कि जो हमारा this.post है वो हमें यहाँ पर add करना है post की जगह पर और is equal to erase.data जो है वो हमारा बिल्कुल सही है क्योंकि वो data ही वहाँ से आएगा ठीक है और उसके बाद जो हमारा url है इसमें आप देख सकते हैं कि one हम pass कर रहें as a parameter ठीक है तो इस url को जो है हमें get करना पड़ेगा मतलब जो id उपर में जारी वो हमें get करना ही पड़ेगा तो उसके लिए पहले हमें यहाँ पे एक variable define करना पड़ेगा और उसमें store करना पड़ेगा तो यहाँ पे मैं नाम रख ठीक है तो इसका मतलब कि यह होता है कि जिस पे आप click करोगे तो उसकी id जो browser में जाती है यानि कि url में उसको हम क्या करते हैं कि route.params के थुरू get करते हैं ठीक है यहाँ से हम क्या कर रहे है कि params के थुरू जो है route.params के थुरू यहाँ से data send कर रहे है ठीक है as a prop और उसके through जो है जिस post पे click कर रहे है उसकी id जा रही यह url में ठीक है और उस url को हम क्या कर रहे है यहाँ पे store कर रहे है id नम के variable में ठीक है उसके लिए हम use क्या कर रहे है this.route.params.id ठीक है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो single post है हमारा posts slash one जिससे क्या हो रहा है कि अगर आप one लिखेंगे तो one post का जो detail है वो यहाँ पर आएगा two लिखेंगे तो two लिखेंगे तो two आएगा जो भी वहाँ पर pass करेंगे तो उसी तरीके से यहाँ पर हमें क्या करना post के बाद slash add करना और यहाँ पर pass कर देनी id तो अगर हम id static pass करेंगे यानि कि one pass करेंगे तो one कही data आए ठीक है गेट करके store कहां करा रहा है id में और उस id को यहाँ पर हम dynamic add कर देंगे ठीक है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा dollar और उसके बाद curly bracket के अंदर this.id this का मतलब हो गया data और data के अंदर हम use कर रहे id तो .id हमारा हो गया और यहाँ पर जो मैं आपको कह रहा था पह variable हो वह हम pass कर सकते नहीं तो आपको plus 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 ऐसे करके आपको use करना पड़ेगा यानि उसको जोड़ना पड़ेगा cancatenate बोलते है I think ठीक है तो यह हमारा हो गया अब जो है हमारे data जो है वह आ रहा है और इसको हमें store कर रहे है कहां पे post नाम के array में और अब क्या करेंगे कि हमार data जो है वह post single post है तो यहां पर हमें loop चलाने के जोट नहीं है ठीक है न तो इसके लिए हमें क्या करना है directly यहां पर string interpolation यानि कि double curly bracket के थुरू हम यहां पर directly post.title post.body यानि कि जो data हमारा post के अंदर आ रहा है वो हम सीधा लिख देंगे यहां पर हमें loop चलाने के जोट नहीं ह हैं यहां पर देख सकते हैं कि हमारा data आ रहा है अब यहां पर जिस पर आप click करेंगे उसकी ID आएगी उपर में और उस ID के थुरू उसका title और उसका description आ जाएगे ठीक है अब जैसे यह 3 है तो 3 में देख सकते हैं 3 का अलग आ रहा है जो title वहां पर listing में आ रही होई title यहां भी आ रहा है और detail में भी body में भी वही आ रहा है ठीक है तो post हमने list कर दिया post के click पे हमने post के detail पे भी भेज़ दिया अब हमें क्या करना है कि आगी का procedure है हमारा पा comment show करना है कि मतलब जिस post का जो comment है वो हमारे यहां पर show होगा ठीक है तो इसके लिए भी हमें क्या करना होगा कि API call लगाना पड़ेगा और API call में सेम वही जो procedure हमारा सेम वही हम procedure follow करें है ठीक है बट यहां पर क्या है कि जो हमारा comment जो हम display कर रहा है वो comment जो है हमारा एक अलग component में display कराएगा यानि कि post comment.view नाम का component है उसके अंदर हम इससे display कराएगा तो उससे पहले क्या करना हमें यहां पर उस component को यहां पर हम call करना पड़ेगा ठीक है call करने के लिए simply क्या करना है जैसे बाकी के components को हमने call किया है उसी तरीके से हमें call करना है ठीक है तो यहां पर आप देख सकते है इसका name क्या है post comments ठीक है तो यहां से मैं name copy कर लेता हूँ और इसको इस card के just नीचे as a custom html tag मैं यहां पर add कर देता ठीक है अभी यह हमारा link हो गया है और अब हमें क्या करना है इसको हमें import करना पड़ेगा ठीक है तो import करने के लिए हमें क्या करना है simply axios के just नीचे हमें क्या करना होगा यहां पर import करना पड़े है क्योंकि यहां पर हमारा data भी आ रहा है तो इसके साथ में भी आप import कर सकते ह ठीक है तो इस तरीके से आपको जो इंपोर्ट करना है उसका नेम और उसका पास डाल दिना है ठीक है अब यह जो है आपका आरा डेटा मतब कंपोनेंट आ रहा है और कंपोनेंट को फिर क्या करता है हम लिस्ट करते है नीचे इसमें export default के अंदर as a comments object ठीक है तो इस तरीके से add करना है आपको यहां से copy करना इसका नेम और components object के अंदर इससे आपको पास कर देना है बट एक चीस का आपको ध्यान लगना है कि जब भी आप add कर रहा हूं कुछ भी तो उसको separately जो है वो comma के तुरू जो है वो up close करना है तो आपको error आएगा और application जो वो रहें नहीं करेंगा ठीक है यह देख सकते है आप जो comment के अंदर हमें static लिखा हुआ था content post comment वो दिखा जा रहा है अब हम इसकी जगा पर क्या करना है कि card add करना है और card के अंदर card body add करना जानी कि do div add करना card div के अंदर card body div आजाएगा और इसके अंदर जो हमारा comment के data है वो add है ठीक है तो comment जो मैं यहां पर दिखाना चाह रहा हूं उसका थोड़ा सा layout अलग है तो उसके लिए card के ही अंदर मैं use कर रहा हूं boot step का classes वगरा तो सबसे पहले त कर देता हूं कि थोड़ा यह अलग देखें तो post detail के अंदर यहां पर मैं क्या करता हूं कि add कर देता हूं margin bottom mb-3 यानि कि margin bottom 3 हो जाएगा तो इसे थोड़ा gap हो गया और अब क्या करते है थोड़ा इसको अलग दिखाना है तो यहां पर इसमें मैं bg dark bg-dash dark use कर दे रहा हू हमारा यहां पर पता चले कि यह comment की listing है और यह हमारा post का detail है ठीक है तो यह तो हमारा हो गया अब हमें क्या करना है कि जो हमारा post comment है उसमें हमें API call लगाना है और API call लगाने के बाद जो है उसका थोड़ा सा layout जो है वह हमारा उसे हसाब से दिखाना है चलते हैं bootstrap की site पर औ तो card को दिखाने का अलग-अलग तरीका है ठीक है तो इसमें एक यहां पर अगर आप नीचे scroll करेंगे तो एक side में image आता है और एक side में जो है information आप दिखा सकते हैं ठीक है तो इसकी बात मैं कर रहा था मैं इस तरीके से मुझे दिखाना है ठीक है तो इस पूरे html को मैं क्या करता हूँ जो card के अंदर जो देख रहा है आप html इस पूरे मतलब रो को पूरा का पूरा मैं copy कर लाता हूँ card use नहीं कर रहा हूँ कि card और लड़ी हमने वहाँ पर add क्या हुआ है ठीक है तो इसके अंदर का HTML मैं यहां से copy कर ले रहा हूँ और उसको क्या करते है कि इस card body के अंदर में नहीं paste करेंगे क्योंकि card body यहां पर है नहीं हमारा card body हम यहां से अहटा देते हैं और सीधा-सीधा card के अंदर में directly हम यहां पर paste कर देते हैं ठीक है। और इसको थोड़ा सा clean देख अब यह यह जो हमारा image आ रहा ठीक है तो image यह हमारा API के चुम् fato प्रूद आ नहींगे क्यों कि API में image है नहीं ठीक तो यह पर मैं क्या करता हूं कि static image जो है ओड करता ह daqui और वही same image जो है हमारे हर कमेंट के list में same image आ ठीक है तो जो image मैं मुझे add करना है उसको मैं Add कर देता हूँ assets folder के अंदर में उसे पहले मैं यहाँ पर path add करता हूँ add-assets slash thumb dot png यह image का ना में और assets folder के अंदर हमें add करना है और वो यहां से call हो रहा है तो जहां पर हमारा project है उसके अंदर src के अंदर assets assets केंदर मैं यहाँ पर directly image paste कर देगा हुँ जो हमने इसे में save कर देता हूँ और यहाँ पर एक पर देखते हैं यह हमारा जो है इस तरीके से जो है image आ रहा है और इसको छोटा कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि column है यह सब bootstrap का class है ठीक है तो यहाँ पर मैं MD2 कर देता हूँ और MDTN कर देता हूँ यानि इमेज जो है वो दो वाले वालों में आएगा और दस वाले में हमारा ये content आएगा अब ये जो content आ रहा है title, content और ये सब ये सब जो है हम यहाँ से json placeholder से get करेंगे तो यानि ये वला हमारा URL आप देख सकते हैं comment question mark post id is equal to 1 ठीक है तो अगर आप इसमें देखेंगे तो हर एक मतलब यहाँ पे आपको post id सब का common मिलेगा इसके अंदर but listing आपको अलग-अलग मिलेगा यानि कि हर एक post के अंदर एक id उसकी जा रही है उसके थुरू वो call कर रहा है उसको ठीक है यानि कि जिस post के अंदर जो comment होगा उसको हम वहाँ से get करेंगे और इसको हम display करेंगे post comment.view के अंदर इसके लिए हमें क्या करना होगा सेम उसी तरीके से हमें API call लगाने पड़ेगी और API के लिए हमें यूज क्या कर रहे है Axios तो simply Axios को हमें इंपोर्ट करना है और इंपोर्ट करने के बाद सेम हमारा जो है वो created method जो है वो हम यहाँ पर life cycle method जो है हमारा created वो हम यहाँ पर add करेंगे उससे पहले जो है क्योंकि जो data हमारा आएगा तो उसे हमें store करना पड़ेगा तो उसके लिए जो है यहाँ पर data add करेंगे जैसे बागी की components में हमने किया है और data के अंदर हम return करेंगे data को और जो data हमें return करना है उसका हमें यहाँ पर उसको define करना पड़ेगा as a variable ठीक है तो पहले में क्या करता हूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह आ रहा है क्या id है ठीक है क्योंकि जो है हमें पहले id को store करना पड़ेगा कि किस की id है ठीक है तो id आप देख सकते हैं यहाँ पर पास हो रहा 1,2,3 तो हर पोस्ट की एक अलग id है और हम उस id के तुरू उसका comment गेट करेंगे तो same हम id को store कर लेंगे as a route param और उसके बाद जो हमारा comment आएगा उसको हमें store करना है comments array में ठीक है और यहाँ से मैं copy कर लेता हूँ created life cycle method को और यहाँ पर paste कर देता हूँ ठीक data के just नीचे आप आपको comma लगाना है, comma के बाद paste कर देना है और same उसी तरीके से आएगा यहाँ जैसा के detail पर यहाँ पर हमें change करना है तो simply this.post की जागा पर this.comments आ जाएगा ठीक है तो पहले मैं यह पूरा का पूरा URL को भी कर लेता हूँ यहाँ से और यहाँ पर change कर देंगे इस URL को यहाँ तक और बाकी जो है is equal to के बाद जो है this.id जो आ रहा है वो हमारा जो है करना है इस comment array के अंदर तो मैं यहाँ पर add करता हूँ this.comments और इसके बाद res.data तो हमारा रहे गए ठीक इसे save कर देता हूँ और अब क्या करना है कि इसे हमें loop में चलाना है क्योंकि एक data तो है नहीं multiple data है तो multiple data के लिए जैसे हमने post list पे loop चलाया था उसी तरीके से हम यहाँ पर क्या करेंगे कि loop चलाएंगे तो loop के लिए क्या करना हमें कि यह जो आप card देख रहे हैं इस card के अंदर मैं loop add कर रहा हूँ यानि के v dash for use कर रहा हूँ और उसमें मैंने add कि या comment in comments ठीक है और उसके बाद यहाँ पे आपको in comments रखना है यहाँ तर Imper Tanah啊 और उसक है comment के ID कमेंट के अडिक है से यहां से unique जो है वो id ले सकते है ठीक है post का id अलग है comment की जो id है वो अलग है वो आपको ध्यान रखना है ठीक है तो इस तरीके से add कर दिया हमने loop में data और अब हमें क्या करना है जो loop में जो हमारा data आएगा यानि कि comments आएगा उसको हमें display करना है तो image क्योंकि है नहीं हमारा पास तो एक ही image है वह हम loop में चलाएंगे जो कि static चलेगा और जो हमारा पास post का comment का जो name है वो हमारा आजागा यहां पर comment.name और जो उसका body है यानि कि comments जो हमारा आजाएगा इसके अंदर यानि कि इस paragraph में comment.body ठीक है और यहां पर जो यह last updated दिख रहा है यहां पर मैं email आट कर दता हूँ तो हमारा के name.comment.name आगया comment.body आगया और comment.email आगया यह सारी चीजने जो है वो हमारा API में हा रहा है ठीक है तो यह हमारा आजाएगा इससे हम save कर देते हैं सेव करने के बादे चेक कर लेते हैं कि किस तरीके से display हो रहा है ठीक है तो यह आगया हमारा अब इसमें थोड़ा से gap के लिए same boot step का margin का class है वो में add कर देता हूँ margin bottom का 3 हो रहा यह हो गया हमारा gap और यहां पर जो हमारा comment है हर post का वो दिख रहा है ठीक है तो अगर आप जि इसकी जो comments है और जो name है और जो email ID है वो सब यहां पर जो है वो आपका display हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से जो है आप display कर सकते है comments को और अब मैं क्या चाहता हूँ कि यहां पर इससे वापस जाने के लिए मैं एक यहां पर button add कर देता हूँ जिस button हम क्लिक करेंगे तो हम back जा सकते हैं यानि कि वापस home page पर वैसे तो उपर हमारा URL है already home और about वहां से भी जा सकते हैं बट मैं चाहता हूँ कि यहां पर एक back add कर दूँ कि थोड़ा सा मतलब एक function हो जागए आप है तो यहां पर हमें क्या करना है कि row add करना है यह भी row जो है वो bootstrap का class है row और column के अतना ही उसका वीद हो जाएगा और उसके लिए क्या कि हमने उसके अंदर फिर हमने route add कर दिया मतलब link के लिए और यह जो है क्योंकि यह button है तो button मतलब a tag है और इसके अंदर हमने button का classes add कर दिया क्लास के अंदर आप देख सकते हैं btn है जिससे के button type का भी आप करेगा और उसके वाद यह देखिए इसमें back add कर दिया अब जिस पे click करेंगे तो यह back पे जाएगा वापस से चला जाएगा और जो इसका route था हमने वो यूज किया slash तो इसलिए वो slash से सिधा home page पे जा रहे ठीक है तो आप जिस पे भी click करेंगे उसके detail पे जाएगा यह और वहाँ से back पे click करके वापस से back पे आ सकते हैं ठीक है तो अब हमने क्या क्या के listing भी करा दी listing पे click करके detail पे भी बेज दिया वहाँ पे comment भी दिखा दिया और list इसके जो post की detail दी वो भी हमने display करा दी और उस के लिए हमें क्या करना है कि यह जो हमारा add post हा रहा है इसमें form add करना पड़ेगा और उसका method वगर add करना पड़ेगा ठीक है उससे पहले हमें क्या करना है कि यह जो हमारा add post हा रहा है ठीक है तो add post जो हमारा component है वो यहाँ पर display हो रहा है तो हमें उसके अंदर जाना है और उ मैं क्या चाहता हूं कि जो हमारा जो add post जो content आ रहा है यानि कि जो form आ है वो by default hide रहा है ठीक है और एक बटन में बनाओ उस बटन पर जब मैं click करूं तो फिर show हो जाए ठीक है जैसा कि हमने example में आपको दिखाया था तो उसके लिए हमें क्या करना है कि यहां पर हम एक row add कर रहे है रो के अंदर हमने add कर यहां पर mb3 नाम का class और उसके अंदर एक column लिया और यह भी bootstrap का class है ठीक है उसके अंदर हमने text write यूज कर लिया और button add कर दिया ठीक है और button के अंदर हमने content add कर दिया यह कुछ इस तरीक तो हम यहां पर क्या करता है bootstrap का button के लिए classes है वह मैं यहां पर add कर देता हूं कि थोड़ा सा सही दिखे रहा है तो उसके लिए हम यहां पर button के अधर class add करना और class के अंदर button जिससे के button आ जाएगा और क्या color आपका button किस color का होना चीए वो तो primary color मैं यहां पर use कर रहा हूं इसके click पे method पास करना पड़ेगा और उस method पे इसको जो हम show height करेंगा उससे पहले मैं इसको थोड़ा सा इसका color add करता हूँ bg dark add करके कि थोड़ा सी अलग दिखे ये भी boot step का class है bg-dark अब क्या करना है कि ये हमारा अलग दिख रहा है अब क्या करना है कि इस form div को by default वो हमें false करना है यानि कि as a boolean इसको define करेंगे और इसको define करतेंगे false तो इससे define करने के लिए पहले तो मैं data add करना पड़ा है क्योंकि ये data के अंदर ही add होगा और data के अंदर return के अंदर हमें क्या करना है कि ये variable define करना है तो इस variable को add करना है और इस variable को क्या करना है कि as a boolean यानि कि true और false आप कर सकते हैं तो यहां पर मैं ऐसे false कर दे रहा हूँ तो by default यह अगर false होगा तो यह दिखेगा नहीं यानि कि hide रहाएगा अब हमें क्या करना है कि इस button पर जो हम click करेंगे तो एक method call होगा और उस method पर क्या करना है कि इस variable को जिसको हमने अभी false किया है उसको हम क्या करेंगे कि true कर देगे तो जब वो true होगा तो अपने आप जो है वो display हो जाएगा तो इसके लिए हमें क्या करना है कि इस button के ओपर v-on use करना है यानि कि on click पर हमें use करना है ठीक है तो इस तरह किसा आपको on के बाद click use करना है और click के अंदर में आपको जो है जो method pass करना चाहते है यहाँ पर method का आपको name define करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पर मैंने form show नाम का method का name जो है वो मैंने रखा है form show अब इस form show को हमें क्या करना है कि method create करना है और already previous video में method बता चुका हूँ आपको की method कैसे use करते हैं तो same उसी तरीके से हम यहाँ पर method use करेंगे method method के लिए हमें पहले यहाँ पर methods object create करना होता है ठीक है तो इस तरीके से हम data के नीचे methods object create करेंगे और इसके अंदर जिनने भी हमारे methods हमें वो हम pass करेंगे तो अभी हमारे पास form.show है sorry form show है और इस form show के अंदर हम क्या कर रहे है कि जो हमारा variable है यानि कि form div उसे हम यहाँ पर get करेंगे और यह कहां है variable data के अंदर है तो क्योंकि data के अंदर है तो हम इसके लिए use करते है क्या this ठीक है तो this.form div is equal to यहाँ पर हम क्या करेंगे true कर देंगे ठीक है पहले यह false है आप जब click होगा तो यह true हो जाए ठीक है तो यह क्या हो रहा है हमारा आप यह click करने पर यह display हो जा रहा है ठीक है तो यह हमारा display हो गया है अब इस content की जगह पर हमें क्या करना है कि title और body form का जो है वो हमें add करना और उसके through हम request send करेंगे server पर यानि कि post method यूज़ करेंगे और उसके through जो है data जो है post करेंगे तो यहाँ पर मैं use कर रहा हूँ card और card के अंदर sorry card body card body के अंदर जो है हम form यूज़ कर रहे है और form के अंदर action number आएगा नहीं ठीक है अब इसके अंदर क्या करना है कि bootstrap का class यूज़ करना है अगर आप short use करेंगे short command अगर यूज़ करेंगे तो इसमें कहना है कि एक मैंने इसके अंदर मैंने एक extension यूज़ किया है bootstrap के लिए जिससे कि मैं यह generate कर रहा हूँ extension का नाम मैं आपको बता रहता हूँ यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यह देख सकते है bootstrap 4 font awesome 4 यह जो है यह हमारा जो है वो क्या करते है कि extension है इससे क्या होता है कि मैं इसको वापस से आपको दिखाता हूँ कि करना क्या है ठीक है अगर आप यहाँ पर simply लिखेंगे b4 यानि कि bootstrap 4 होता है dash और यहाँ पर आपको लिखना है form dash group तो यह क्या करेगा कि form group generate करेगा और उसके अंदर level भी add करेगा इनपुट भी add करेगा और उससे related जो भी चीज़े होती वो भी add कर देगा ठीक है तो हमें क्या करना यहाँ पर level जो है वह हमें आरा for यहां से हम अठा देंगे simple level चाहिए हमें और जो हमारा input type text आरा है इसके अंदर id रहेगी और बाकी की चीज़े जो है वह हम इसके clean कर दे ठीक है यानिके simple आजाएगा type आएगा name आएगा class आएगा और placeholder आएगा ठीक है इस placeholder के अंदर में और जो है वो हमारा मतलब placeholder आयगा ठिक कि और level के अंदर जुआ है हमारा level ऑन gepanा का पुस्ट टाइटल अ प्लेसोलडर के अंदर एड़ कर रहा है इंपर पॉस् sigui टाइटल ठीक है इसको मैं कर लेता हूँ copy ठीक है अब क्या करना हमें कि दूसरा जो हमारा field होगा वो हमारा होगा text area इसके अंदर हमारा post का body जाएगा यानि कि post detail जाएगा ठीक है तो label में add करता हूँ post detail और input type भी जाएगा पर मैं यहाँ पर add करता हूँ text area ठीक है तो text area start करना और text area close कर देना आपको ठीक है अब इस text area के अंदर आपको use करना है placeholder ठीक है और class जो आपका bootstrap का वो यानि कि form dash control इसे मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ और सीधा इसमें मैं paste कर देता हूँ ठीक है अब यहाँ पर क्या करते है कि placeholder के अंदर मैं यहाँ पर change कर जाता हूँ क्योंकि यह post title के लिए था तो मैं यहाँ पर add कर देता हूँ यानि कि name के अंदर text area में body use कर रहे है और name title में title use कर रहे है यही सेम चीज़ है हमें model में use करना पड़ेगा जो कि अभी मैं इसमें add करूंगा ठीक है उससे पहले हमें क्या करना है कि button add करना है यहां पर देख सकते हैं कि थोड़ा सा error आ रहा है बट आपको error दिखने ही रहा किमकि text area देख सकते हैं यहां पर यह close नहीं हो रहा है ठीक है तो यहां पर मैं slash add कर देता हूं text area के अंदर ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा यह छोड़ी छोड़ी चीज है नहीं तो error का आपको पता नहीं चलेगा ठीक है तो text area आपका आ गया और यहां पर फिर मैंने add कर दिया एक row row के अंदर एक class और उसके अंदर एक button add कर दिया जिसमें मैंने लिखा है create post यह हमा आपका जो data है वह post हो जाएगा अब इसके लिए हमें क्या करना है इसको पहले तो bind करना होगा data को जो भी मतलब form के अंदर जो हम data add करेंगे उसको हमें पहले bind करना पड़े है ठीक है तो bind करने के लिए हमें क्या करना होगा वी model के लिए वी डश-model यूस करते हैं ठीक है औ कर दे रहा हूं और दोनों का जो name के अंतर है वही दोनों के module के अंदर अधर कर देता हूं यानि कि title में title और description के लिए body ठीक है इसे मैं save कर देता हूं अब यह क्या है कि हमारा bind हो चुका है अब हमें क्या करना है कि जब हम data जो हमने bind किया उसे हमें data से link करना पड़ेगा ठीक है यानि कि add post के अंदर जो हमारा data आ रहा है उसे link करना पड़ेगा उससे पहले क्या करते है कि form के उपर हमें क्या करना है कि जब हम form submit करेंगे तो क्या perform होना चाहिए वो हम उस method को यहाँ पर call कर रहे है ठीक है तो add the rate submit लिखना है यानि कि submit पर करना है आपको और method करना है add post ठीक है तो अब add post मैंने add कर दिए उससे पहले एक चेज़ मैं यहाँ और add कर रहा हूँ dot prevent यह dot prevent क्या है submit के बाद जब आप button पर click करते तो वो क्या करता है ऐसा flash करता है यानि कि वो refresh कर देता है page को और जो भी आपको form का data होता है वो आपका उठ जाता है यानि कि gag हो जाता है तो उसको जो prevent को जो default करने के लिए यानि कि रोकने के लिए हम जो इस तरीके से यहाँ पर use कर सकते है ठीक है आप e.prevent default भी use कर सकते हैं बट मैं आपको view की चीज़े दिखाना चाहरा था इसलिए मैं यहाँ पर ऐसे add कर रहा है ठीक है तो यह हो गया अब हमें क्या करना है कि इस method को call करना है methods के अंदर तो method का नाम क्या है हमारा add post तो add post यहाँ पर add करेंगे ठी ठीक है अब इसके अंदर जो हो हमारा method जाएगा यानि कि जो चीज हम करना चाहते है वो हम यहाँ पर करेंगे उससे पहले जैसा कि मैंने आपको बोला कि वी model जो हमारा हमने add किया उसको पहले हमें bind करना पड़ेगा data से ठीक है तो जो data जो आप यहाँ पर name देख रहा है व जो कि blank होगा body भी हमारा blank होगा ठीक है तो यह हमारा क्या हुआ कि V bind जो है उससे हमारा V model के साथ जो है वो bind हो गया ठीक है अब हमें क्या करना कि यहाँ पर जो हमारा add post जो जा रहा है ठीक है इसके इंदर हमें post का method call करना है उससे पहले हमें क्या करना कि यहाँ पर मैं use कर इस वारियबल के अंदर में मैं आप्जेक्ट पास कर रहा हूं और ऑब्जेक्ट के अंदर में हम क्या कर रहा है कि दो डेटा पास कर रहा है यानि कि दो अलए टाइट्र और डिस्क्रिप्शन पास कर रहा है तो यहां पर क्या होगा कि यहां पर जो टाइटल हमारा वो बाइंड हो जाए कि से धीस.title से यानि कि उपर हम जो पास कर रहे है डेटा के अंदर उससे ठीक है और बोडी के अंदर जो है पास हो जाएगा हमारा देस.body ठीक है यानि कि यह जो yang variable यह दो रहना अपस में link हो गए ठीक है इसके अंदर जो data आएगा वो इसके अंदर जो data आएगा उससे link हो जाएगा ठीक है अब क्योंकि यह हमारा यह हमने define कर दिया एक variable अब यहां पर क्या करना है कि जो हमारा जो method है उसको हम क्या करेंगे कि यहां से send करेंगे कहां parent component में यानि कि add post जो हमारा component है उससे हम pass करेंगे कहां पर home.component के अंदर यानि कि जहां पर हमने add post यूज किया है वहां पर और method जो है वो हमारा यहां पर create होगा, ठेक है, तो इसको जो है, यहां भी create कर सकते हैं, बट मैं आपको दिखाना चाहरा हूं कि कैसे data जो है, जैसे props में pass करते हैं, उसी तरीके से event को भी pass कर सकते हैं, ठेक है, तो event को pass करने का, जो है, यह दो तरीका होता है, उसको बलते है, image करना ठीक है कि दो तरीका है वो दोनों में आपको बताऊंगे कैसे करना है अभी फिला जो है हम इस method से call कर रहे हैं इसको मतलब pass कर रहे है इसके लिए आपको क्या करना है this.dollar image use करना है ठीक है और image जब हम यहां पर use करेंगे तो इसके अंदर हमें क्या करना है कि दो चीज़ pass करना है एक तो एक पास करना है हमारा method ठीक है? और दूसरा उसके साथ में हमारा जाएगा देकर, यह यहां पर जबने variable create किया यानि कि new post तो यह दो चीज ऐसे parameter हम pass कर रहे है ठीक है तो add post जो है वो हमारा method का नाम है यहाँ पर ठीक है तो यहाँ से जब हम data add करेंगे और इस पर click करेंगे तो यह क्या करेगा कि इन सारे data को और क्यूपर्टी method pass हो रहा है उसको यह क्या करेगा कि get करके वहाँ लेक कर रहा हूँ जो हमारा title और description देख रहे है यह मैं चाहता हूँ कि जब हम button submit करें तो यह क्या हो कि इसको blank कर दे है यानि कि title field को body field को blank कर दे तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि this dot title और this dot body यह हमें use करना है और इसको blank रखना है ठीक है और इसको save करना है save करने के बाद यह क्या करेगा कैसे bracket के इंदर wrap कर देगा क्योंकि इसमें जो है extension add हुग है prettier तो वो क्या करता है कि on save पे यह अपने हिसाब से change कर देता है चीजों को ठीक है तो इस तरीके से एक line में इसने दिखा दिया और save कर दिया अब गया है कि यह जो data जो हमारा है वो जो है submit करने के बाद blank हो जाएगा और जो image use कर रहे है उसके अंदर add post हमने यहाँ पर name डाला है इस method का अब इस method को क्या करना है कि यहां से हमें send करना है कहां parent पे ठीक तो parent इसका कोन है home.component ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना है home.component के अंदर add post क्योंकि यही हमारा component का नाम है जिसके अंदर हमने form create क्या है ठीक है तो इस component में जैसे हमने as a param as a prop हमने use क्या था data send क्या था उसी तरीके से हमें इस add post को यहाँ पे catch करना है यानि कि gate करना है तो उसके लिए हमें क्या करना हो को v-on और v-on पे जैसे हम click use नहीं कर रहे हम किसको use कर add post को ठीक है क्यों add post use करें क्योंकि हमने वहाँ पे add post के अंदर हमने name define क्या method का add post ठीक है तो add post आ गया add desk post ठीक है और उसके बाद जो method हम नाम रखना चाहरे है यहाँ पे उसका नाम हमें add के साथ caps में post लिखा हुआ है ठीक है तो जो हमने caps वाल use क्या वो हम यहाँ पे method के अंदर call करेंगे ठीक है तो methods के लिए methods object create करना हमें यहाँ पे और जैसा हम मतलब create करते आ रहे हैं अब तक उसी तरीके से ठीक है और इसके अंदर हम क्या करेंगे कि pass कर देंगे हमारा method यानि कि add post ठीक है अब इस add post के अंदर में as a parameter यहाँ पे new post जो है variable हम यहाँ से send कर रहे थे तो इसको हम यहाँ पे ऐसे parameter यहाँ पे यहाँ से gate कर लेंगे ठीक है अब gate करने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना है कि यहाँ पे हम use कर रहे है const यानि के variable और variable में क्या कर रहे है कि हम जो है जो data हम pass कर रहे है मतलब इस variable के अंदर new post के तो यह यह six का method है ठीक है तो इस तरीके से हमें क्या करना है कि title, use करना है और body use करना है ठीक है और उसके बाद is equal to जो variable का हमने वहापे name define किया था वह हमने यहाँ पे वह define कर दिया ठीक है ना यह इसका याद नहीं है I think spread operator भोलते हैं साथ इसको exactly मैं confirm नहीं है उसको क्या बोलते हैं अभी मुझे याद नहीं आ रहा है तो जो भी बोलते हैं ठीक है तो उस method से हमने यहाँ पे इसको store कर लिए अभ हमें क्या करना है कि हमें क्या करना है कि Axios का use करना है और हमारा जो data उसको send करना है तो यहाँ पर Axios को हम import नहीं करें क्योंकि हम लड़ी हमने import किया हुआ है तो हमें directly सीधा method यूज करना है कौन सा? Axios.post क्योंकि यहाँ पर data जो है हम send कर रहे हैं कहां ब्राउजर पर यानि कि API पर तो यहाँ पर हम use करेंगे Axios.post और इसके अंदर क्या होगा कि हमारा URL जाएगा URL किसका जाएगा जहाँ पर हम data send कर रहे हैं यानि कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो post के लिए हमें यह पताता है कि आपको post URL पर send करना यानि कि same URL पर send करना है जहां से आप data get कर रहे हैं उसी पर तो मैं URL जो है same URL मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ और post के अंदर में यहाँ पर मैं same backtricks के use कर रहा हूँ ठीक है और backtricks की जगर पर हम URL यहाँ पर pass कर देगे बद backtricks मैं यहाँ पर use नहीं कर रहा हूँ ठीक है क्योंकि हम यहाँ पर कुछ add नहीं कर रहे हैं URL के अंदर तो simply जो है हम is equal to use कर रहे हैं ठीक is equal to इसलिए use कर रहे है क्योंकि एक और data हमें pass करना यहाँ पर जो कि object होगा तो comma और जो हमारा object है यानि कि curly bracket है ठीक है अब इस curly bracket के अंदर हमें क्या करना है कि हमारा जो data है वो हमारा add होगा यहाँ पर यहाँ यानि कि title और title में आ जाएगा क्या हमारा title यानि कि कौन सा title जो हम यहाँ पर new post से get कर रहे है ठीक है और body में आ जाएगा हमारा क्या body है ठीक है क्योंकि अब राजवाल कि यह six use कर रहे है तो आप दोनों नाम जो है वो same है ठीक है यहाँ पर यह देख सकते आप title और body है और title हम एड नहीं करें क्योंकि already title जो हमारा यह dynamic खुदी create करके देता है ठीक है तो title में हमारा title आ गया body में body आ गया और क्योंकि י guru yes 6 हम यूज़ कर रहे है तो दोनों का नाम same है तो हम यहां पर क्या कर सकते है कि simply यही चीज़ यूज़ कर सकते हैं सिंप्ली title रिख देगे तो भी काम चल गया काब वार बौड़ी लिख देगे तो भी काम चल जाग हमारा ठीक है तो यह होगा हमारा अब हमें क्या करना है कि जो data हमारा है जो response में जो data आ रहा है उसको हमें send करना है ठीक है तो dot then और dot then के अंदर res यानि के response को मैं short में लिख रहा हूं और res के अंदर क्या करना है आपको कि pass करना है यहाँ पे this dot posts यानि के उपर जो यानि के data के अंदर जो हमें post यूज़ के है वो is equal to यह चीज़ मैं इसलिए यूज़ करना हूँ क्योंकि जब यह post जब वहाँ पे post होगा मतलब send होगा तो जो हमारा post की जो listing आ रही उसको फिर यह वापस करेगा जो post यहाँ से हम send करेंगे उसको attach करके यानि के साथ में जोड करके ठीक है तो वहाँ से जो data है वो इसको replace कर द बोलते हैं कि dot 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 तीन बार आपको यूज़ करना है और उसके बाद जो आपका नियम है यानि कि this dot post यानि कि जो आपका यहाँ पे array आपने data में यूज़ किया वो यानि कि वो उसका copy बना दे यहाँ पे और उसके बाद raise dot जो हमारा data वो हमें return कर दे ठीक है यानि कि यह क्या करेगा कि इसका copy बना लेगा और उस copy में add करेगा वो post जो हम यहाँ से send कर रहे हैं और इन दोनों को मिला करके वापस भेज़ देगा हमें कि इसमें add कर देगा जो हमारा जो मतलब data के अंदर जो हमें object जो array पास किया है यानि कि post उसके अंदर ठीक है I hope कि आपको समझ में आ पोस्ट हो जाएगा ठीक अब इसे क्या करते हैं कि चेक कर लेता है कि यह post जो है वो post हो रहा या नहीं हो रहा है तो इस button पर हमें पहले refresh कर लेते एक बार अब यहाँ पर मैं add कर रहा हूं title post one dummy कुछ भी डाल देते हैं और यहाँ पर create post पर से ठीक है दबा दिया button अब यह ह वापस से add हो जा रहा है एक और मैं add कर लेता हूं ठीक है यह देख सकते हैं हमारा दूसरा ठीक है अब यहाँ पर क्या है कि अगर मैं refresh करूँगा इसको ठीक है तो आप देख सकते हैं जो data मैंने add किया था यहा पर वो जो है रिमूऊव हो जागा वह रिमूव इस लिए हो जाएगा क्योंकि json press holder जो है वो हमें जो है वो एक मितलब उसको mimic करता है ठीक है वो हमें option नहीं देता है कि आप उसके data में जो है वो store करो क्योंकि अगर ऐसा होगा तो लोग इतना data add करेंगे कि उसकी server जो है जो है वो data जब आपके database में store होगा तो आपका जो है वो ऐसे refresh करने पर वो delete नहीं होगा यानि कि grab नहीं हो जाएगा वो data आपका आएगा ठीक है तो अब हमने क्या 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 add post भी कर दिया detail वगरा भी हमने create कर लिए अब हम क्या चाहते है कि जब हम click करें list पर तो यह delete हो होगा कि जो हमारा जो post की जो listing आ रही है यानि कि जहां पर हमारा loop चल ला है ठीक है उसके अंदर हमें method पास करना पर एगा ठीक है तो loop कहां चल ला है post list component के अंदर में जो हमारा यह card का जो class हा रहा है इसके अंदर हमने v-for use किया तो इसी के अंदर जो हमें मतलब method call करना पड़ेगा ठीक है और जो यह method है वो हमारा क्या हो रहा है कि double click करने पर delete होता है ठीक है तो double click को use करने के लिए आपको जो है simply add the rate के साथ db click use करना पड़ेगा और dbl click use करना पड़ तो जैसा के मैंने बोला था हमको कि method को tag करते हैं, send कर सकते हैं, ethnic कर सकते हैं तो उसका दो तरीका थे तरीका मैsने आपको बता है अब यह दूसा तरीका है इस दूसरे तरीके से भी method को मतलब parent component तक send कर सकते हैं दोनों में आपको जो आपके लिए easy हो वो आप यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर db dbl क्लिक और उसके अंदर मैंने emit यूज़ किया, emit के अंदर मैंने pass किया दो data as a parameter एक के अंदर में एक मतलब del post जो के हमारा नाम होगा इस method का और उसका post.id ठीक है तो यह हमारा हो गया दो हम यहां से pass कर रहे है ऐसे parameter अब हमें क्या करना है कि यह data जो है वो हमारा कहां पर जा रहा है यह post list जो है इसका parent कौन सा है यानि कि home component है यानि कि home.view है तो यहां से आपको क्या करना है कि इसको pass करना है यानि कि emit करना है parent में इस component से ठीक है तो सेम उसी तरीके से जैसे हम ने किया था बट इसका तरीका अलग है इसके लिए हम method create नहीं कर रहा है हम यहीं पर directly यहीं से इसे send कर रहा है तो इस deal post को मैं यहां से deal dash post को मैं यहां से कर लेता हूं copy और इसके parent component में यानि कि home.view के अंदर जहां पर हमारा post list आ रहा है उसमें जाएंगे जैसे हमने यहां पर vbind as a param as a props हमने send किया तो उसी तरीके से हम यहां पर इसे get कर लेंगे ठीक है जैसे हमने add post में get किया था 7 उसी तरीके से डईल वी-on के उपर divine post और divine post के अंदर जो हमारा method का name जो हमें यहां पर call करना है ठीक है तो यहां पर method का name मैं रख रहा हूं delete post ठीक है तो delete post को अब हमक्त कंः mauvais के अंदर जाना है और जहां पर यह हमारा method शारा है इसमें जो हमा add post है इसके just बात कॉमा लगाना है और यहां पर delete post जो है वो हमें add कर देना है और उसके बाद क्या करना है कि as a parameter आपको याद होगा कि हम वहां से send कर रहे थे id post list के अंदर जो है वो हम id पास कर रहやって है यानि यह वाली डee post.id तो इसे हम यहां पर क्या करेंगे करेंगे कि get करेंगे तो यहां पर हमें simply क्या करना है कि लगना id तो हमारा we have a post id हो गया ठिक है अब हमें क्या करना है कि यहां पर delete method अब्ussen add कर न और यह लिट कहा करें server पर request बेंज रहा है यानि कि एक call लगा रहा है तो जैसे हमने get किया जैसे हमने post किया उसी तरीके से method आता है delete डिलीट के लिए और update के लिए आता है put या फिर update भी आप यूज़ कर सकते है ठीक है तो इस तरीके से delete add करना delete के बाद आपको then और catch then के अंदर हमारा response होगा और catch के अंदर हमारा error आगा और फिर then के अंदर मतलब delete के अंदर जो है हमारा URL पास होगा ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप delete method पास करना है अगर delete करने के लिए तो post के बाद जो है आपको id पास करनी होती है जिस post के अपको delete करना है उस id को ठीक है न तो post के id हमें पता है कि कौन सी id किस id बें post करने है तो जैसे कि अब देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने URL पास किया था उसी तरहीए से मैं यहाँ से इसको copy कर लेता हूँ ठीक है क्योंकि हमें id पास करना और same URL भी है हमारा तो सीरा सिदा backtricks के अंदर के साथ में मतलब हम copy कर लिया इसको हमने और post slash this.id यानि कि हमार id हो गया ठीक है तो यहाँ पर this. जो हमें लिखा हुआ है यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर this को हम हटा रहें क्योंकि यहाँ पर हम कोई data के अंदर से id नहीं ले रहे है यहाँ पर id जो है वो already हमारा as a parameter pass हो रहा है यानि कि method के अंदर तो इसलिए simply हमें यहाँ पर dollar के बाद id लिखना है बस ठीक है तो यह हमारा id हो गया उसका response के अंदर जो हमारा देन है उसके अंदर response के अंदर जो है हमारा this.posts आ जाएगा is equal to और यहाँ पर क्या करना है कि delete करने का अलग-अलग method होता है आप बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीका यूज करते हैं मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ फिल्टर method का यूज कर रहा हूँ ठीक है filter method जो है यह भी javascript यह six का method है ठीक है तो इसके लिए हमें क्या करना है कि this.posts.filter और इस filter के अंदर post arrow function और उसके बाद post .id is not equal to id इसका मतलब यह हुआ कि यह क्या करेगा चेक करेगा जिसपे हम click करेंगे यानि कि जिसपे हम double click करेंगे तो उससे यह id को match करेगा कि जिसपे click हुआ है उसकी id और जो post में जो data आ रहा है उसकी id दोनों अगर बराबर ना हो ठीक है यानि कि जिस id पर click करेगा उसको यह delete करके और उसके बात क्या करेगा कि जो id उसके इलावा नहीं होगा उसको छोड़ करके बाकी का जो content है यानि कि जो data है वो हमारा यह return करतेगा यानि कि उसको यह filter करतेगा तो इस तरीके से जो आप यह method यूज कर सकते है बाकी और भी method होते है जो सब लोग अपने अपने तरीका होता है उनका तो इस तरीके से मैं यहाँ पर filter यूज करता हूँ ठीक है अब क्या करना है हमें save करके इससे check कर लेते हैं जब आब इस पर डबल किलिक करेंगे तो यह क्या होगा कि delete हो जाएगा हमारा तो यह delete होगा हमारा अब कुछ add करके भी check कर लेते हैं यह हमारा add भी हो रहा है इससे refresh करेंगे तो यह भी हमारा मतलब रहेगा नहीं वह वापस से delete भी नहीं होता क्योंकि JSON place folder वह मिट करता च जोंको हमाराएएड करने का ऐप्षिन नहीं ठेथ है अब हमाराएट करने का ऐप्षिन नहीं ठेथ अब अब हमाराएप्ड़ेट करने जग़थ पर यह व कि अब गिट शेजिल से अब करोंडुए data जो है आपके data base में ahh store हो जाएगा और get करने के लिए get हो जाएगा edit करने के लिए update हो जाएगा और delete वंक्ति हो जाएगा तो यह सारी चीज़े हो जाएगी तो एक छोटा सा project था जिसके लिए हमने जिसके लिए हमने Vue CLI का यूज किया और Vue CLI के यूज करके हमने project create किया हमने router इसमें add किया router का इस्थमाल किया फिर हमने API call लगाई API call लगाने के बाद अलगले components create किया और उन components में data हमने API के थुरू जो है display भी कराया और data को जो है हमने add भी कराया delete भी कराया यह सारी चीज़े जो है हमने की और router के थुरू dynamic router reuse करके हमने post से post detail पे भी हमने वेजा तो यह सारी चीज़े हमने के तो I hope कि मैं उमेद करता हूँ कि यह जो चीज़े मैंने आपको समझाने के कोशिच की है और पूरी की पूरी मैंने एक वीडियो में add की है तो यह आपको जो चीज़े में वो मैंने समझाने कोशिच के वो समझ में आया होगा तो यह मतलब बहुत सारे लोग request कर रहा है थे कि जल्दी जल्दी वीडियो add मतलब publish करने के लिए तो इसलिए मैंने क्या गया कि जितनी चीज़े मैं बताने वाला था उन सब को मैंने एक ही वीडियो में combine करके एक साथ कर दिया कि ताकि आप जो है एक साथ आप सारी मैं बनाओ और मैं उमित करता हूँ कि यह आपके लिए useful होगा तो इस वीडियो के लिए इतना ही फिर मैं आपको मिलता हूँ next वीडियो में next tutorial के साथ में तो इस वीडियो के लिए इतना ही वीडियो को like करे, comment करे, share करे और चैनल पर नहा है तो subscribe ज़रूर कर ले, subscribe तुरने पाद एक mail icon आता है उसे भी press कर दे ताकि जैसे ही कोई वीडियो में upload करूँ तो उसकी notification जो है आपको मिलती रहे